Everyone and welcome back to the channel THCLASSES। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हमारा sample question paper political science का 317 इसका कोड है, ठीक है। तो इस वीडियो में बेसिकली आप जानेंगे important questions कौन से हैं, साथ में उनके answers और एक सॉल्व क्वेश्चन पेपर के माध्यम से हम ये चीज़ें समझेंगे। इस पेपर को मैं पूरा सॉल्व करवाऊंगी। पेपर आपका इंग्लिश में होने वाला है, इट मीन्स HINDI और इंग्लिश दोनों ही मीडियम्स के बच्चे इस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि दोनों ही मीडियम्स में मैं अच्छे से आपको क्वेश्चन और आंसर समझाने वाली हूँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा, हमने सीरीज स्टार्ट करी थी, कंटिन्यू नहीं हो पाएगी क्योंकि मेरी थोड़ी सी हेल्थ इशू आ गए हैं, तो उस वजह से नहीं हो पाएगी upload. I am sorry for that. लेकिन ये वीडियो अगर आप देख लेते हैं तो बेसिकली आप इतना समझ लेंगे कि आप अपने पेपर में बहुत अच्छे से अटैम्प्ट इसको कर कर आ जाएंगे, ठीक है। तो घबराइए मत, इस वीडियो को एंड तक देखिए, चाहे जितनी लेंदी वीडियो बन जाए, लेकिन आपको देखना ज़रूर है और बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको इस पेपर में टाइम दिया जाएगा 3 घंटे का, मैक्सिमम मार्क्स यानी कि पूरे 100 नंबर का आपका पेपर है। देखो, पेपर में आपको 54 क्वेश्चंस पूरे टोटल हैं इसमें। इसमें आपको ए, दो मॉड्यूल दिए जाते हैं लास्ट में, ऑप्शन मॉड्यूल सेवन ए और ऑप्शन मॉड्यूल सेवन बी। हम दोनों ही कर लेंगे इस वीडियो में, ताकि कोई भी बच्चा ये सोचता है कि मुझे सेवन ए नहीं समझ आ रहा है तो वो सेवन ए भी, भी कर पाए, ठीक है। तो आपको चॉइस मिल जाए। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सभी क्वेश्चन आपके कंपलसरी हैं, सभी के आगे उनके मार्क्स लिखे हुए हैं, ये सारी बेसिक बातें आपको पता होंगी। अब देखो, क्वेश्चन नंबर जो 1 है, आप सभी को पता है कि एमसीक्यू वाले क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं इसमें, तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। अप्रैल 2024 वाले बच्चे जो हैं, आ, मतलब आपको मतलब एक अपॉर्चुनिटी दे गई, दे दी गई है कि NIOS आपको कह रहा है कि भाई किसी ना किसी तरीके से, इस तरीके से नहीं तो दूसरे तरीके से तुम पास हो बस, ठीक है। तो तुम्हें पास होना है। चलो, तो पहला क्वेश्चन है सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन, सही ऑप्शन आपको चूज करना है। A person is a member of how many states at one time. तो आपसे HINDI में सवाल ये कर रहा है कि एक इंसान, एक पर्सन एक समय पर कितने स्टेट्स का मेंबर, कितने राज्यों का सदस्य बन सकता है या हो सकता है। एक नंबर में ये क्वेश्चन है, तो इसका आंसर है एक। मतलब एक समय पे एक इंसान एक ही राज्य का मेंबर हो सकता है, ठीक है। इंग्लिश में भी सुन लो, HINDI में भी सुन लो कि अगर कोई भी पर्सन है तो वो सिर्फ एक स्टेट का मेंबर बन सकता है एक टाइम पे। फॉर एग्जाम्पल, अब इसको समझाती हूँ। देखो, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप हरियाणा के निवासी हो, ठीक है, आप हरियाणा स्टेट से बिलोंग करते हो, वहां पर ही आपका जन्म हुआ, लेकिन आप पढ़ाई के लिए या किसी रोजगार के उसके लिए आप दिल्ली में मूव करते हो। अब आप से अगर आपसे पूछा जाए कि आप कौन से राज्य से, आपको मेंबरशिप कौन से राज्य की मिली हुई है, तो आप बोलेंगे मुझे हरियाणा की मेंबरशिप मिली हुई है, यानी मैं हरियाणा का सदस्य हूँ। वहाँ पर आपका आधार कार्ड सब कुछ बन चुका है।
सो हेयर अगर आपसे बोला जाए कि आप दिल्ली के भी मेंबर बन जाओ तो ऐसा नहीं हो सकता, उसके लिए आपको पहले हरियाणा की मेंबरशिप रद्द करवानी पड़ेगी, उसके बाद आप दिल्ली के मेंबर बनने के लिए अप्लाई करोगे, ठीक है। So this is the case. So आप समझ गए होंगे, एक नंबर में ये क्वेश्चन था और एक ही फर्स्ट ही इसका आंसर है। आ, तो एक पर्सन एक समय पे एक ही स्टेट का मेंबर बन सकता है। अब देखो सेकंड क्वेश्चन इसमें और दिया हुआ है, यानी चॉइस दी हुई है, तो पहला और सेकंड इसमें से कोई एक करना है। सबसे फर्स्ट में पूछा गया है आइडेंटिफाई द ऑप्शन, यानी उस ऑप्शन को, उस आ, आ, जो भी आपका उचित सही आपको लग रहा है ऑप्शन, उसको आपको चूज करना है। Whether the government of a state is organised on the basis of, यानी कि किसी भी स्टेट की, किसी भी राज्य की जो सरकार होती है ना, किसी भी राज्य की सरकार किस चीज़ के ऊपर निर्भर करती है, किस चीज़ से वो ऑर्गेनाइज्ड रहती है, मतलब कौन सी ऐसी चीज़ है जो उसको ऑर्गेनाइज्ड रखती है किसी भी राज्य की सरकार को, ठीक है। ऑर्गेनाइज्ड को आप कह सकते हैं कि नियंत्रित रखती है, ठीक है, कंट्रोल रखती है उसके ऊपर, और ऊपर से उसको व्यवस्थित रखती है, व्यवस्थित रखती है। तो किसी भी राज्य की सरकार को व्यवस्थित रखने का जो एक आ, क्या कैसा क्या काम रहता है उसका। सो द क्वेश्चन देखो, आ, इसके ऑप्शन देखो, ए है कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान, ठीक है, पहले का ऑप्शन है संविधान। सेकंड है नॉर्म्स ऑफ अ ट्राइब, यानी किसी भी जाति के जो नॉर्म्स होते हैं, नॉर्म्स का मतलब होता है नियम कानून होते हैं। उसके बाद दिक्कत या फिर बाय एनी रिलीजियस ग्रुप, किसी भी एक धार्मिक ग्रुप की वजह से भी किसी सरकार को नियंत्रित रखा जा सकता है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा कॉन्स्टिट्यूशन, यानी संविधान एक ऐसी बुक है जिसमें कि आ, आपका सब कुछ लिखा हुआ है कि किस तरीके से आपको एक स्टेट को चलाना है, ठीक है, गवर्नर के क्या काम है, एक पूरे देश को कैसे चलाना है, उसमें सारी बातें लिखी हुई हैं। और जिसको भीमराव अंबेडकर, बाबा भीमराव अंबेडकर ने बहुत अच्छे से आ, जो है सभी के साथ मिलकर कंस्टिट्यूएंट असेंबली में बनवाया था, ठीक है, हेल्प की थी बनाने में। सो आई होप आप समझ गए होंगे कि क्या है इसका answer. So the answer is first, ठीक है, फर्स्ट इसका आंसर है कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान। नॉर्म्स ऑफ ट्राइब नहीं होगा, क्या किसी जाति के जनजाति के कानून या नियम कानून पूरे एक राज्य को चला सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं चला सकते। तो इसका आंसर आपका कॉन्स्टिट्यूशन ही होगा। नेक्स्ट है the membership of the state is, यानी किसी एक राज्य की, किसी भी एक राज्य की जो नागरिकता होती है, नागरिकता कह लो या फिर वहाँ की सदस्यता कह लो, क्या वो वॉलेंट्री है, कंपलसरी है, both A and B या नन ऑफ द अबव। यानी वॉलेंट्री का मतलब होता है कि वो ऐच्छिक है, मतलब इच्छा होगी तो इंसान वहाँ की सदस्यता ले लेगा, नागरिकता ले लेगा, अगर नहीं होगी तो नहीं लेगा। कंपलसरी का मतलब है कि वो ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, मतलब इच्छा हो या ना हो वो लेनी ही पड़ेगी। तो इसका आंसर क्या है? बी कंपलसरी। ठीक है, यानी किसी भी एक स्टेट की नागरिकता लेना कंपलसरी होता है, ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप नहीं लेंगे तो आपको, आप किस राज्य से, आप किस, कहाँ पे अपनी जो मतलब पॉलिसीज़ वगैरह निकालती है गवर्नमेंट, तो वहाँ कौन सी पॉलिसी का कहाँ पे किस स्टेट में आपको आ, वो मिल सकता है, फ़ायदा मिल सकता है, तो वो चीज़ें भी आप नहीं कर सकते। तो आप किसी एक पर्टिकुलर स्कूल में भी जाकर ये नहीं कह सकते कि हम आ, इस स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो इसीलिए कंपलसरी है ये चीज़। और हमने फर्स्ट चैप्टर पढ़ा हुआ है सीरीज़ का, फर्स्ट चैप्टर जो सिर्फ एक ही चैप्टर हुआ है, ठीक है, जिस जो थर्ड चैप्टर है बेसिकली, उस थर्ड चैप्टर में हमने पढ़ा था कि स्टेट और जो हमारा जो पूरा नेशन होता है, ठीक है, पूरा राज्य और राष्ट्र, इन सभी के बीच में अंतर जब हमने पढ़ा था तो हमने पढ़ा था कि स्टेट की जो नागरिकता है, मेंबरशिप है, वो कंपलसरी होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड क्वेश्चन, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है। What are the features of an association, यानी किसी भी एक संस्था के, एसोसिएशन का मतलब होता है संस्था। अभी हम एक एक नंबर वाले क्वेश्चन कर रहे हैं। किसी भी एक संस्था के की क्या विशेषता होती है या क्या विशेषताएं होती हैं, किसी भी एक संस्था की क्या विशेषताएं होती हैं। पहला है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द पीपल, यानी ये लोगों का एक समूह होता है, लोगों का एक व्यवस्थित समूह होता है। सेकेंड है सम कॉमन और स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स, यानी एक संस्था तब खड़ी की जाती है, तब बनाई जाती है जब कोई एक कॉमन या स्पेसिफिक उद्देश्य हो, कोई एक ऐसा उद्देश्य है जो सभी का सेम है। उसके बाद जॉइंट एफर्ट्स, यानी सभी के एक जैसे एफर्ट्स लगाए जाते हैं इस पे। एफर्ट्स का मतलब होता है कि सभी एक जैसा आ, मतलब चीज़ें करना चाहते हैं, ठीक है। आ, कौन कितना क्या कर रहा है इस पर भी डिपेंड करता है। जैसे संस्था में बहुत सारे लोग होते हैं, फॉर एग्जांपल NIOS भी एक संस्था है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें आ, तो आप कह सकते हैं कि ये आर डब्ल्यू ए जो होती है, रेजिडेंशियल वेलफेयर एसोसिएशन, ये भी एक संस्था है। तो अलग-अलग संस्थाएं होती हैं। यहाँ पर लोग क्यों आते हैं? यहाँ पर लोग क्योंकि उनका एक कॉमन उद्देश्य होता है, कॉमन ऑब्जेक्टिव होता है, इसीलिए आते हैं, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन है ये पीपल की, मतलब सभी लोग इकट्ठा होते हैं इस संस्था में और सभी लोग जॉइंट एफर्ट लगाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा D, all of the above, यानी कि इनमें से सभी जो हैं सही बताए गए हैं। नेक्स्ट है फोर्थ क्वेश्चन, इसमें और दिया हुआ है तो चॉइस है, एक नंबर का क्वेश्चन है। Who was a French idealist political philosopher of the eighteen century, यानी 18वीं शताब्दी के फ्रेंच यानी कि फ्रांस के जो आइडियलिस्ट पॉलिटिकल फिलोसोफर हैं, ठीक है। तो फिलोसोफर कौन थे? पॉलिटिकल, पॉलिटिकल यानी राजनैतिक, राजनैतिक फिलोसोफर कौन थे जिनको सब अपना आइडियल मानते थे? आइडियल यानी सभी ये मतलब ये काफी अच्छे महान हैं। तो 18वीं शताब्दी के ऐसे फिलोसोफर जो राजनीतिक भी थे और आइडियलिस्ट भी थे, तो इसका आंसर है रूसो, रूसो, ठीक है, रूसो इस तरीके से हिंदी में लिखा हुआ आएगा, ठीक है। चलिए और में देख लेते हैं, और में क्या दिया हुआ है। और में दिया हुआ है liberalism is the political philosophy of which of the following class, यानी उदारवाद, लिबरलिज्म का हिंदी में मतलब होता है उदारवाद। अब प्लीज आप कमेंट करके ये मत कहना कि मैम हिंदी में अलग वीडियो लाओ, हिंदी में अलग वीडियो लाना पॉसिबल ही नहीं है। जो आपको मैं समझा रही हूँ वो आपको हिंदी में भी समझा रही हूँ, ठीक है, तो हिंदी में भी आप उसको समझिए। लिबरलिज्म का मतलब होता है उदारवाद। उदारवाद जो है वो पॉलिटिकल फिलोसफी है किस क्लास की, यानी किस श्रेणी में आती है ये जो उदारवाद है ये किस श्रेणी, श्रेणी में आती है? सोशलिस्ट आती है, आइडियलिस्ट आती है, ठीक है, सोशलिस्ट यानी समाज, समाजवाद किसमें, या कैपिटलिस्ट है पूंजीवाद में आती है, ठीक है, या ओरिएंटलिस्ट है, तो इसका आंसर है पूंजीवाद में आती है। जो लिबरलिज्म है ना, या आपका जो उदारवाद है वो आता है कैपिटलिस्ट में, कैपिटलिस्ट क्लास में, ठीक है। उदारवाद आपका आता है पूंजीवाद में, उदारवाद आता है पूंजीवाद में। नेक्स्ट है fifth question, when a nation attains statehood it becomes a dash. तो आपको बताना है कि जब एक नेशन, जब एक राष्ट्र, पूरा एक देश स्टेटहुड अटेन करता है, यानी जब वो राज्य बनने के उस पे आता है, तब वो क्या कहलाता है? तो इसका आंसर है नेशन स्टेट। तब वो क्या कहलाता है? तब वो कहलाता है राष्ट्र राज्य, तब वो कहलाता है राष्ट्र राज्य, ठीक है। अब इसका एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था ना, हंगरी, हंगरी इसका एग्जाम्पल है। पहले हंगरी ऑस्ट्रिया क्या था, ऑस्ट्रिया और हंगरी वो क्या थे, वो पहले सिर्फ और सिर्फ एक पूरे राज्य थे, लेकिन बाद में उनको राष्ट्र बना दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट है सिक्स्थ क्वेश्चन, इसमें भी और दिया हुआ है। तो फर्स्ट में पूछा गया है a person arrested under preventive detention can be kept in jail without trial for a maximum period of, यानी एक इंसान को जब प्रिवेंटेड डिटेंशन के लिए, मतलब कोई ऐसा काम उसने किया है जिसके लिए उसको अरेस्ट किया जाता है, तो उसको ट्रायल पे जेल में, जेल में ट्रायल पे कितने दिनों तक या कितने महीनों तक रखा जा सकता है? तो इसका आंसर है थ्री मंथ्स, यानी कि तीन महीनों तक ऐसे इंसान को जेल में रखा जा सकता है जिसने कोई ऐसा काम किया है जो मतलब ठीक नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है any person arrested by the police shall have to be produced before the nearest magistrate within a period of, यानी एक ऐसा इंसान जिसको अरेस्ट किया जाता है, जिसको हिरासत में लिया जाता है, किसके द्वारा, पुलिस के द्वारा, ठीक है, पुलिस के द्वारा, तो उसको फिर आ, मतलब आ, जो पास के मजिस्ट्रेट है, पास के जो मजिस्ट्रेट है उसको कितने समय के भीतर उनको उनके सामने पेश करना होता है। यानी मान लीजिए एक पुलिस ने एक इंसान को किडनैप किया, तो उस इंसान को कितने समय के अंदर, कितने टाइम पीरियड के अंदर नियरेस्ट मजिस्ट्रेट के सामने पुलिस को ले जाना होता है, तो ने इसका आंसर हो जाएगा 24 घंटे या 24 आवर्स, ठीक है। 24 घंटे के अंदर जो है उस इंसान को पुलिस जो है कहाँ पर, मजिस्ट्रेट के पास लेकर जाती है, ठीक है। Next question, identify the correct statement, यानी आपको सही स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है, सही स्टेटमेंट कौन सी है इसमें, तो एक नंबर का है the ceasefire line determined in 1949 was called the LOC after 1962। तो इसमें देखो सही तो ये वाली है B, the ceasefire line determined in 1949, जो हमारी सीज फायर लाइन थी वो कब डिटरमाइन हुई थी, कब वो आगे आई थी, 1949 में, और उसको एलओसी कब कहा गया, एलओसी कहा गया 1972 में, ठीक है, एलओसी कहा गया 1972 में। नेक्स्ट है which of the following is incorrect, इनमें से क्या सही नहीं है, तो इसका आंसर है A, Durand line is the boundary line between India and China, कि जो डुरंड लाइन है वो चाइना और इंडिया के बीच की बाउंड्री लाइन है, तो ये गलत है। और इसमें सही देखो ये सारे हैं, the McMahon line is the boundary line between India and China, तो जो इंडिया एंड चाइना के बीच की बाउंड्री लाइन है, जो बाउंड्री क्षेत्र है, ठीक है, वो कौन सा है, मैकमोहन लाइन, मैकमोहन लाइन याद रखिएगा। उसके बाद Radcliffe line is a boundary line between India and Pakistan, जो इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच की बाउंड्री लाइन है उसको बोलते हैं Mac sorry Red Cliff, Radcliffe line, ठीक है। चलिए next next question, eighth question है आपका, identify the incorrect statement about the principles of Panchsheel, यानी पंचशील के क्या प्रिंसिपल्स हैं, उसके क्या प्रिंसिपल्स हैं, उसमें सही स्टेटमेंट्स के बीच में से इनकरेक्ट निकालनी है, गलत स्टेटमेंट निकालनी है। तो इसका आंसर देखो, interference in each other's internal affairs, यानी पंचशील जो है उसके प्रिंसिपल में ये नहीं आता है कि हम किसी के भी इंटर इंटरनल अफेयर या फिर जो आंतरिक आ, किसी के मामले हैं उनमें हम टांग नहीं अड़ा सकते, ठीक है, आंतरिक मामलों में टांग नहीं अड़ा सकते हम। पंचशील ये नहीं कहता कि तुम किसी के भी आ, आंतरिक मामलों में टांग अड़ा सकते हो, ठीक है।
नेक्स्ट है नाइन्थ क्वेश्चन, तो फर्स्ट और उसके बाद और दिया हुआ है, तो आंसर, इसमें हमें भी सिर्फ करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढनी है। देखो इसमें हम जो करेक्ट स्टेटमेंट है उनको एक बार पढ़ लेते हैं। Shimla pact was signed between India and Pakistan, तो बिल्कुल सही है। जो शिमला पैक्ट था यानी शिमला समझौता था, शिमला समझौता किस किस के बीच में साइन हुआ है, तो ये हुआ है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान की लड़ाई किसके लिए है, जम्मू एंड कश्मीर के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है अंडर द शिमला पैक्ट, यानी शिमला, शिमला जो समझौता है उसके अंदर the Kashmir issue can not be raised in the international और एनी अदर फोरम। उसमें जो कश्मीर का मुद्दा है वो ना तो कभी किसी अंतर्राष्ट्रीय या किसी भी और फोरम में पेश किया गया है, तो इसका आंसर भी सही है, ये भी सही है line. Shimla pact of 1972 was violated by Pakistan in May 1999, यानी जो शिमला पैक्ट है, शिमला समझौता है, कब का समझौता है ये, 1972 का। इससे आपको मोर इन्फॉर्मेशन, अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल रही है, जिसको पाकिस्तान ने कब वो किया था, उसको वायलेट कब किया था, उसने करने की कोशिश की थी मई 1999 में। मतलब शिमला जो समझौता है उसको आ, इंडिया पाकिस्तान के बीच ये समझौता हो रखा है, इसको कभी भी अंतर्राष्ट्रीय या किसी और फोरम में पेश नहीं किया गया है, और इसको पाकिस्तान ने वायलेट करने की कोशिश करी थी, यानी कि खारिज करने की कोशिश करी थी मई 1999 में। तो ये सारी जो हैं ऑल ऑफ द अबव, ये सारी जो स्टेटमेंट्स थी वो गलत, सॉरी करेक्ट थी, ठीक है। तो ये सारी करेक्ट स्टेटमेंट है जो हमने अभी पढ़ी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट, सही स्टेटमेंट निकालनी है आपको। तो इसमें से देखो the Bandung conference of Afro Asian countries was held in 1955, यानी जो बैंडंग, बैंडंग कॉन्फ्रेंस है ना, जो किसके, किसके लिए है, एफ्रो एशियन कंट्रीज के लिए, वो कब हुई है, वो 1955 में हुई थी, ठीक है। Next tenth question, identify the incorrect statement about non alignment movement, यानी जो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट है, असहयोग आंदोलन है, उसके अ, अ, लिए आपको गलत, सॉरी असहयोग आंदोलन नहीं, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट होता है कि मतलब अ, हम किसी का भी साथ नहीं देंगे, ठीक है। तो उसमें अ, उसके लिए गलत स्टेटमेंट आपको निकालनी है। तो इसका आंसर है it is in favour of joining any military alliance formed by the USA and Soviet Union, यानी ये किसी भी मिलिट्री, जो भी मिलिट्री अलायंस है यूएसए और सोवियत यूनियन की, तो उसके लिए ये ज्वाइन करने की सलाह देती है। तो इसका आंसर है ये गलत है, ठीक है। ये कभी ऐसी सलाह नहीं देती नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, ठीक है, क्योंकि ये तो कहती है हम किसी का साथ नहीं देंगे। उसके बाद है आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट, सही स्टेटमेंट निकालनी है। तो इसका आंसर देखो बोथ है ए एंड बी है, यानी ये वाली और ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सिल Ceylonese and Tamil are the two languages mainly spoken in Sri Lanka. यानी श्रीलंका में दो, दो जो दो भाषा बोली जाती हैं वो एक तो है सिलोनीज और दूसरी है तमिल, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है Palk Strait separates India and Sri Lanka, यानी जो पाक स्ट्रेट है वो हम इंडिया और श्रीलंका को सेपरेट करता है, अलग करता है, ठीक है, तो इसका आंसर ये भी हमारा ठीक है। तो ये जो पाक स्ट्रेट है ना, ये बेसिकली देखो ये आपका यहाँ पर इस तरीके से इंडिया है और इस तरीके से ये मान लीजिए श्रीलंका है। तो ये जो श्रीलंका और इंडिया है ना, इसके बीच में एक है पाक स्ट्रेट। क्या है? पाक स्ट्रेट। कहाँ पर है? पाक बे में, पाक बे में, ठीक है। मतलब ये जो पूरा खाड़ी का इलाका है, ये जो लक्षद्वीप और इसके बीच में पाक स्ट्रेट बने हुए हैं जो कि पाक, जो कि भारत और श्रीलंका को अलग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following is correct about the disarmament. Disarmament के लिए कौन सी स्टेटमेंट इनमें सही है? तो ये देखो, disarmament is the limitation of dangerous like nuclear weapons. Disarmament का मतलब क्या होता है? डिसआर्म, आर्म का मतलब होता है हथियार, यानी हथियार ना रखना, हथियार ना रखने देना, ठीक है। तो ये लिमिटेशन है, ये एक बेसिकली एक लिमिटेशन है कि कोई भी न्यूक्लियर वेपन्स, न्यूक्लियर वेपन्स का मतलब क्या होता है, जो परमाणु हथियार होते हैं उनको नहीं रख सकता, तो ये बिल्कुल सही है। Disarmament is the reduction of dangerous weapons, जैसे कि न्यूक्लियर वेपन्स, यानी डिसआर्मामेंट क्या करता है, रिडक्शन करता है, कम करता है जो बहुत ज़्यादा डेंजरस हानिकारक परमाणु हथियार हैं उनको कम करने में मदद करता है। उसके बाद नेक्स्ट है disarmament is the possible elimination of dangerous like nuclear weapons, यानी इसी से डेंजरस जैसे जो हानिकारक परमाणु हथियार हैं उनको हम बिल्कुल ख़त्म कर सकते हैं। तो ये सभी आंसर सही हैं, सभी स्टेटमेंट सही हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। तो डिसआर्मामेंट आप समझ गए, हथियार ना रखने देना, ठीक है। नेक्स्ट है identify the incorrect statement about India's disarmament policy, यानी डिसआर्मामेंट पॉलिसी जो भारत की है कि जिसमें हथियार नहीं रखने दिए जाएं, उस पॉलिसी के लिए आपको गलत स्टेटमेंट निकालनी है। तो इसका आंसर देखो, India was the second to become a party to the partial test ban treaty in 1963। तो ये गलत स्टेटमेंट है कि इंडिया जो है, जो पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी हुई है उसके में सेकंड कंट्री है, सेकंड पार्टी है, तो ये गलत है, ठीक है। नेक्स्ट है thirteenth, the first chief election commissioner was appointed in the year, यानी जो पहला जो पहला आपका चीफ इलेक्शन कमिश्नर था वो आ, कब अपॉइंट किया गया था? तो इसका आंसर है 1950 में, 1950 में पहला chief assistant commissioner election commissioner appoint किया था। नेक्स्ट है chief election commissioner and other election commissioner are appointed for a term of, यानी ये कितने सालों के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, नियुक्त किए जाते हैं, तो इसका आंसर है सिक्स, ठीक है। यहाँ पर आपका सिक्स आएगा, यहाँ पर 1950 आएगा और ये दो नंबर का क्वेश्चन था, एक नंबर इसके लिए, एक नंबर इसके लिए। तो ये थोड़ा सा आप इस तरीके से देखो, पेपर सेम ऐसा ही आने वाला है, पैटर्न सेम यही रहेगा, थोड़े से क्वेश्चन चेंज हो जाएंगे, तो प्लीज़ इन पर ध्यान दीजिएगा। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन्थ क्वेश्चन। अब इसमें आपके सवाल इस तरीके से आएंगे कि कोई भी दो क्वेश्चन आपको इनमें से करने हैं, तो ये यहाँ पर आएंगे आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, यानी कि आ, जो आपके फिल इन द ब्लैंक्स होते हैं, रिक्त स्थान भरो, उसके लिए दो नंबर का क्वेश्चन है, यानी सिर्फ दो करने हैं कोई भी, तो हम यहाँ पर दो करेंगे। Dash election is notified when the Lok Sabha और state assembly is dissolved before completion of five years, यानी कौन से ऐसे इलेक्शन हैं, कौन से ऐसे चुनाव हैं जो आ, या तो लोकसभा या स्टेट असेंबली जो राज्यसभा है वो खारिज हो जाए, तब उसके बाद मतलब पाँच साल वो पूरे ना कर पाए, लोकसभा या राज्यसभा पाँच साल अपने पूरे ना कर पाए, तो ये ये वाले इलेक्शन किए जाते हैं। तो इसका आंसर है मिड टर्म इलेक्शन, ठीक है, यानी जो मध्यकाल के इलेक्शन है, मध्यकाल के इलेक्शन जो बीच में ही इलेक्शन कर दिए जाते हैं ना, तो इसका मतलब है कि लोकसभा या राज्यसभा जो है वो खारिज हो गई है पाँच साल से पहले। नेक्स्ट है dash is a regional party, यानी कौन सी पार्टी रीजनल है। रीजनल का मतलब क्या होता है कि जो क्षेत्रीय है, किसी एक क्षेत्र में है। जैसे देखो बीजेपी जो है वो पूरे देश में है, मतलब पूरे देश में है ना बीजेपी, तो ये कौन सी पार्टी है, राष्ट्रीय पार्टी है। कौन सी पार्टी है, राष्ट्रीय, या इंग्लिश में बोले तो नेशनल पार्टी। ऐसे ही आईएनसी का मतलब क्या है, इंडियन नेशनल कांग्रेस, तो ये भी राष्ट्रीय पार्टी है। लेकिन जो डीएमके है ना, ये एक क्षेत्रीय पार्टी है, यानी रीजनल पार्टी है, कोई क्षेत्र की भी पार्टी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपको खुद बताना है, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। Dash has the power to dissolve the Lok Sabha, यानी किसके पास पावर होती है, किसके पास शक्ति होती है कि वो लोकसभा जो बनी हुई है उसको खारिज कर सके, डिसॉल्व कर सके। पहला ऑप्शन है प्राइम मिनिस्टर के पास, सेकंड है होम मिनिस्टर, या थर्ड है प्रेसिडेंट। तो किसके पास ये शक्ति होती है, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री या फिर राष्ट्रपति के पास, ठीक है, ये आप बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन है। अब देखो इसमें आपको इसी तरीके से आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ पता है क्या हुई है कि आपको यहाँ पर इस तरीके से अगर आप देखें ना, तो ये जो आपको ऑप्शन, इसमें भी ऑप्शन दे दिए गए हैं, इन क्वेश्चंस में भी ऑप्शन दिए गए हैं, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है आपके लिए और आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसको पॉजिटिव वे में लो, मतलब बिल्कुल डरो मत इस पेपर से, बहुत अच्छे से आप क्लियर कर दोगे, मुझे आप सभी पे पूरा भरोसा है। बस थोड़ा सा अच्छे से पढ़ कर जाना, ठीक है, जो मैं समझा रही हूँ वो समझ लो। तो इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है कि वन वर्ड में आपको आंसर करना है, आंसर एनी टू, यानी कोई भी दो आपको क्वेश्चन के आंसर बताने हैं। तो ये भी दो नंबर का है। सबसे पहला है इसमें demanding of reorganisation of states on the basis of language is related to, यानी आ, ये कह रहा है कि हम अपना कोई भी अगर कोई भी स्टेट दोबारा बनवाना चाहे, दोबारा रीऑर्गेनाइज करवाना चाहे, किसके बेसिस पे, लैंग्वेज के बेसिस पे, यानी भाषा के आधार पर अगर दोबारा से राज्य बनाने की बात हो तो उसको हम क्या कहते हैं? क्या वो रीजनलिज्म है, नेशनलिज्म है या कम्युनलिज्म है? देखो रीजनलिज्म यानी क्षेत्रीय, क्षेत्रीयता है, ठीक है। नेशनलिज्म यानी राष्ट्रीयता, राष्ट्रीयता तो नहीं होगी, राष्ट्र राष्ट्रीयता में पूरा देश आता है। अगर हम किसी एक क्षेत्र की बात कर रहे हैं, हम वहां पर दूसरा राज्य बनवाना चाहते हैं, तो इसीलिए इसका आंसर होगा क्षेत्रीयता या फिर regionalism. Next question, factors which have contributed to the growth of regional parties are cultural and geographical, social and dash. तो ये आपसे कह रहा है कि जो रीजनल पार्टीज हैं, जो जो ये आपकी क्षेत्रीय पार्टीज होती हैं, यानी जो आपके क्षेत्रीय दल होते हैं, उनका किस तरीके से ग्रोथ होता है, किस तरीके से वो आगे बढ़ते हैं। तो ये कह रहा है कि फैक्टर्स जो उनको आगे बढ़ाने वाले हैं वो है पहला कल्चरल या ज्योग्राफिकल फैक्टर, यानी कि जो आपके कल्चरल फैक्टर होते हैं और जो आप भौगोलिक होते हैं फैक्टर्स, ठीक है। और सेकंड में कह रहा है कि सोशल या फिर डैश, तो इसका आंसर है एथनिक, ठीक है। सोशल और एथनिक यानी सामाजिक और जो आपके एथनिक फैक्टर्स होते हैं वो इनको आगे बढ़ाने का काम करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन। अब क्योंकि इसमें सिर्फ दो करने थे तो आप इन दो को कर लेंगे तो भी चल जाएगा, लेकिन मैं थर्ड भी करवा देती हूँ। The desire of dash to capture power has led to rise of regionalism, यानी आ, किसी किस चीज़ की इच्छा, किस चीज़ की शक्ति पाने के लिए रीजनलिज्म जो है यानी जो क्षेत्रीयता है वो बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही है, किस चीज़ की शक्ति पाने के लिए। तो इसका आंसर है रीजनल एलाइट्स, यानी कि जो क्षेत्रीय एलाइट्स होते हैं, एलाइट्स का मतलब जो एक सुप्रीम पावर मिलती है किसी भी क्षेत्र के उसमें, तो वो इसी उसको पाने के लिए रीजनल रीजनलिज्म जो है, क्षेत्रीयता जो है वो आगे बढ़ रही है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा regional elites. Next sixteenth question. अब इनको यहाँ पर सिर्फ दो क्वेश्चन है और दोनों ही आपको करने हैं, क्योंकि यहाँ पर आगे कुछ नहीं बोला ना, आंसर एनी टू कुछ नहीं बोला, और दो नंबर का क्वेश्चन है। फर्स्ट है good governance is a key to, यानी अच्छी सरकार किस चीज़ का की है, किस चीज़ के लिए किस चीज़ को वो आगे बढ़ाती है? तो इसका आंसर है डेवलपमेंट। कि अगर अच्छी सरकार है तो उससे क्या आएगा? विकास आएगा। अगर सरकार सरकार अच्छी तरीके से काम कर रही है तो उससे क्या होगा? विकास होगा। क्या उससे करप्शन बढ़ेगा? बिल्कुल भी नहीं। भ्रष्टाचार तो नहीं बढ़ेगा, है ना? सेपरेटिज्म बढ़ेगा, यानी सभी लोग अलग अलग होंगे, बिल्कुल भी नहीं होंगे। अगर सरकार अच्छी है तो सिर्फ डेवलपमेंट होगा। नेक्स्ट है instrument for a responsive and accountable administration inculcates people's involvement in dash. यानी कि अगर एडमिनिस्ट्रेशन में, अगर हमारी जो पूरी व्यवस्था है उसमें आपके जो लोग हैं, अगर जो लोग अच्छी तरीके से जवाब दे रहे हैं, रिस्पॉन्सिव हैं, अकाउंटेबल है, मतलब जैसे मान लीजिए कि कोई ऐसे अ, सरकार है, ठीक है, मान लीजिए अभी फ़िलहाल हमारे देश में बीजेपी सरकार है, अगर बीजेपी सरकार कुछ भी गलत काम करती है तो उसके बारे में रिस्पॉन्स मांगना कि ये गलत काम क्यों हुआ, और उनसे फिर जवाब भी मांगना, उनसे सवाल करना, तो वो किस चीज़ का इन्वॉल्वमेंट दिखाते हैं? तो वो दिखाते हैं डिसीजन मेकिंग का। क्योंकि अगर सरकार से कुछ जवाब मांगा जा रहा है तो वहाँ पर तभी तो वो डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं ना। डिसीजन मेकिंग का क्या मतलब होता है कि जो आपका निर्णय है, निर्णय है उसको लेना, ठीक है, निर्णय लेना। तो निर्णय कब लिया जाता है, डिसीजन कब लिया जाता है? जब हमें रिस्पॉन्स मिले, हमें अकाउंट, हम अकाउंटेबल हों। अगर लोग अकाउंटेबल होंगे, उनकी इन्वॉल्वमेंट होगी सवाल पूछने की सरकार से, तो उससे वो निर्णय ले सकते हैं आराम से कि इस सरकार को आगे रखना है या नहीं रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन्थ है। अब देखो इसमें आपसे कुछ क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं, दो आपको सिर्फ करने हैं, तो दो नंबर का ये क्वेश्चन है। पहला बोल रहा है dash is a part of good governance, यानी कि इनमें से अच्छी सरकार के क्या कौन सा पार्ट है, कौन सा ऐसा पार्ट है जो अच्छी सरकार में आता है। तो इसका आंसर है जस्टिस। जस्टिस का मतलब होता है न्याय, ठीक है, न्याय। अगर एक सरकार न्याय नहीं कर पा रही है, जस्टिस नहीं कर पा रही है, तो क्या वो अच्छी सरकार कहलाएगी? वो बिल्कुल भी नहीं कहलाएगी। इसीलिए न्याय, न्याय जो है इसका आंसर हो जाएगा, इंग्लिश में जस्टिस। नेक्स्ट है Indian parliament pass seventy third and seventy fourth amendment act in the year, यानी कि जो इंडियन पार्लियामेंट है उसने आपका तिहत्तरवा और चौहत्तरवा अमेंडमेंट अमेंडमेंट एक्ट यानी संशोधन जो एक्ट है वो कौन से साल में पारित किया था? तो इसका आंसर है उन्नीस सौ बयानवे, नाइनटीन नाइनटी टू में, नाइनटीन नाइनटी टू में, ठीक है। Next last question, Panchayati Raj institution is mentioned in the dash of the Indian constitution. Panchayati Raj जो है, पंचायती राज का पूरा इंस्टीट्यूशन किस तरीके से पंचायती राज करना है, कैसे पंचायतें बनानी है, तो वो हमारे संविधान के कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है? तो इसका आंसर है आर्टिकल 40 में। आर्टिकल 40 में हमारा पंचायती राज के बारे में सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। ये चीज़ें आप याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन्थ है। अब इसमें भी आपको फॉलोइंग क्वेश्चन करने हैं, कोई चॉइस नहीं दी गई है। फर्स्ट है illegal use of authority for personal gains will come under the ambit of, यानी इलीगल यूज, आप किसी भी चीज़ का इलीगल मतलब वो चीज़ लीगल नहीं है, वो चीज़ लॉ में, कानून में सही नहीं है और आप उसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो किसके अंडर आएगा, तो वो करप्शन के अंदर आएगा। करप्शन क्या होता है, भ्रष्टाचार क्या होता है? भ्रष्टाचार का मतलब यही तो होता है ना कि मान लीजिए काला धन बनाना, जो कानून के हिसाब से तो गलत है लेकिन फिर भी आप अपने पर्सनल गेन्स, गेन्स का मतलब क्या होता है, अपने लाभ के लिए, अपने खुद के व्यक्तिगत लाभ के लिए उन कामों को करते हैं तो वो आपका करप्शन कहलाता है, भ्रष्टाचार कहलाता है, ठीक है। भ्रष्टाचार इस तरीके से लिखते हैं, देख लीजिएगा, भ्रष्टाचार, ठीक है, भ्रष्टाचार। नेक्स्ट है the benefit of embedding computer and IT in the governance is delivery of services to the dash at low cost. यानी कि अगर हम कंप्यूटर और आईटी सेक्टर को, कंप्यूटर और आईटी सेक्टर को अपनी सरकार में लगाते हैं, किसको सर्विस देने के लिए, आ, मतलब कम कीमतों पर किसको सर्विस देना चाहते हैं, क्या हम लोगों को सर्विस देना चाहते हैं, गवर्नमेंट सरकार को, या पॉलिटिशियंस यानी जो हमारे नेता हैं उनको? तो इसका आंसर है लोगों को, पीपल, जो हमें वोट दे रहे हैं। अगर सरकार को कोई वोट दे रहा है तो उसी को तो सर्विस मिलेगी ना, तो पीपल इसका आंसर है, यानी जो लोग हैं, जो जन लोग हैं, उनको ही कंप्यूटर और आईटी के द्वारा सरकार जो है सर्विसेज देती है कम कीमतों पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन्थ क्वेश्चन है। अब ये आपका फिल इन द ब्लैंक्स वाला क्वेश्चन है। Dash is hindrance in implementing good governance, यानी कि इनमें से, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा हिंड्रेंस का मतलब होता है कि मुश्किल या फिर कोई भी, अ, इसमें अड़चन है, ठीक है, मुसीबत है। इनमें से कौन सी अड़चन है जो कि, अ, अच्छी सरकार नहीं बनाने देती? तो इसका आंसर है देखो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, यानी कि अगर बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन हो जाए, अगर बहुत ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि हो जाए, ठीक है, जनसंख्या वृद्धि हो जाए तो उससे क्या होगा, जनसंख्या वृद्धि होने के कारण अच्छी सरकार नहीं बन पाती और अच्छी सरकार जो है अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाती है। और इसी में फिर पूछा हुआ है a computerised project in Kerala named dash has been used to provide the services to the common people, यानी केरल में एक कंप्यूटराइज्ड यानी कंप्यूटर कंप्यूटरीकृत कंप्यूटरीकृत जो है एक आ, प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है फ्रेंड्स, ठीक है, नाम याद रखना है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स सीरीज भी देखी होगी नेटफ्लिक्स पे। तो वो जो है वो किस लिए है, वो लोगों को जो आम जनता है उनको सर्विस प्रोवाइड करने के लिए, तो याद रखना है फ्रेंड्स। और कहाँ पर, केरल में चलाई जा रही है ये प्रोजेक्ट है, कंप्यूटराइज्ड, कंप्यूटरीकृत है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटियथ क्वेश्चन आपसे पूछा गया जा रहा है, कोई भी दो का आपको आंसर देना है, दो नंबर का है। फर्स्ट है which organ of government makes laws, यानी कि कौन सा गौ-, अ, अ, कौन सा ऐसा पार्ट है, गवर्नमेंट के कई पार्ट है ना, अब आपको बताना है कौन सा ऐसा पार्ट है जो कि लॉ बनाता है, जो कि कानून बनाता है। तो इसका आंसर है पार्लियामेंट। पार्लियामेंट का काम क्या है? कानून को बनाना, ठीक है, कानून बनाना। उसको लागू करना किसका काम होता है? लेजिस्लेचर का, ठीक है, लेजिस्लेचर को। और अगर उसको, उसका उल्लंघन कोई करता है तो उसको सजा देने का काम होता है जुडिशरी, यानी हमारी कानून व्यवस्था, ठीक है। नेक्स्ट है through which organ the state expresses its will, यानी कौन सा ऐसा ऑर्गन है, किस ऑर्गन के द्वारा, कौन सा ऐसा अंग है हमारे आ, सरकार का या हमारे देश का जिसके द्वारा जो लोग हैं वो अपनी आ, इच्छाओं को व्यक्त कर पाते हैं। तो इसका आंसर है गवर्नमेंट, यानी गवर्नमेंट के द्वारा ही तो हम अपनी इच्छाओं को व्यक्त कर पाते हैं ना, है ना। तो इसका आंसर आपका गवर्नमेंट हो जाएगा। अब इसी में एक और क्वेश्चन पूछा गया है, what was the polis for the ancient Greeks, यानी एंशिएंट ग्रीक्स के लिए पॉलिस का क्या मतलब था, पॉलिस क्या होता था। तो इसका आंसर है सिटी एंड स्टेट, यानी शहर और राज्य, शहर और राज्य। अगर जो पुराने ग्रीक है ना, उनका पॉलिस का मतलब था सिटी एंड स्टेट। अब नेक्स्ट है ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन में बेसिकली आपसे पूछा गया है, आपको आंसर करना है कोई भी दो क्वेश्चन का, ठीक है। तो देखो यहाँ पर दो नंबर का ये क्वेश्चन है, आपको तीन ऑप्शन दिए हुए हैं। फर्स्ट में आपसे बोल रहा है right to education has been included in the fundamental rights by dash amendment acts, यानी कि जो आपका राइट टू एजुकेशन है, शिक्षा का अधिकार, शिक्षा के अधिकार में क्या बोला गया है, शिक्षा का अधिकार ये कहता है कि चौदह साल तक बच्चे को जो है मुफ्त शिक्षा प्राप्त करवाई जाए, ठीक है, शिक्षा का अधिकार ये कहता है। अब आपसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो शिक्षा का अधिकार है वो हमारे फंडामेंटल राइट्स, जो हमारे मौलिक अधिकार हैं, उसमें कब इंक्लूड, मतलब कौन से अमेंडमेंट, कौन से संशोधन में इंक्लूड किया गया। तो आपका आंसर हो जाएगा एट्टी सिक्स्थ संशोधन, यानी कि छियासीवां संशोधन जो था उसमें हमारा शिक्षा का अधिकार फंडामेंटल राइट्स में जुड़ा है। फंडामेंटल राइट यानी कि मौलिक अधिकार। आपको कमेंट करके मैं आपसे एक सवाल पूछती हूँ, मौलिक अधिकार हमारे कितने हैं, फंडामेंटल राइट्स हमारे कितने हैं, और सभी का आपको नाम लिखकर कमेंट में बताना है। Next question, sale and purchase of human beings as goods and commodities for immoral purposes such as slavery and prostitution is called dash. तो आपसे बोला गया है कि सेल, सेल यानी किसी चीज़ को खरीद, बेचना, ठीक है, एंड परचेज यानी किसी चीज़ को खरीदना।
जब ह्यूमन बीइंग्स को, इंसानों को खरीदा या बेचा जाता है गुड्स या कमोडिटीज़ की तरह, गुड्स मतलब किसी सामान की तरह जब इंसान को बेचा या खरीदा जाता है इमोरल पर्पस के लिए, गलत कामों के लिए, गलत काम जैसे कि स्लेवरी, किसी मतलब किसी इंसान को बेचकर उसको नौकर बनवाने के लिए या गुलाम बनवाने के लिए या उसको प्रोस्टिट्यूट जैसे कामों में लगवाने के लिए, तो उस चीज़ को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ठीक है। तो ये आपको बात याद रखनी है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ह्यूमन ट्रैफिकिंग, यानी कि जो आ, पूरा एक गिरोह होता है जिसमें कि बच्चों को कई बार किडनैप कर लिया जाता है, महिलाओं को बहला फुसला कर बेच दिया जाता है, तो वो चीज़ यहाँ पर आपसे पूछी गई है। देखो ये जो पेपर है ना, ये पेपर ऐसा है कि आप अगर थोड़ा सा भी दिमाग लगाओगे ना तो आपको खुद इतने सारे हिंट्स दिए हुए हैं, आपको आंसर ढूंढने में कोई दिक्कत आएगी ही नहीं, ठीक है। आपको सिर्फ उन हिंट्स को समझना है, आंसर क्या हो सकता है वो आपको समझना है। नेक्स्ट है, आपको कोई दो करने हैं बट हम थर्ड भी कर लेते हैं। Religion is the concern of the dash in a secular state, यानी कि एक सेक्युलर, सेक्युलर स्टेट का मतलब क्या होता है, जो स्टेट या जो राज्य किसी भी धर्म को लेकर भेदभाव ना करे, ठीक है। तो ये बताना है आपको जो धर्म है वो किसी एक सेक्युलर स्टेट का क्या कंसर्न रहता है, क्या ये एक इंडिविजुअल है, सोसाइटी कंसर्न है या स्टेट कंसर्न है, मतलब पूरे राज्य का कंसर्न होता है, पूरा राज्य इस बात को लेकर वो चलता है, या किसी एक इंडिविजुअल, किसी एक व्यक्तिगत उस, उस पर रिलीजन धर्म माना जाता है। तो इसका आंसर है इंडिविजुअल। मतलब अगर एक सेक्युलर स्टेट है, पूरा एक ऐसा स्टेट है जो किसी भी धर्म उसमें लेकर भेदभाव नहीं करता, तो इसका मतलब ये है कि वो इंडिविजुअल, कोई व्यक्तिगत ही उस धर्म को लेकर भेदभाव कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 22 क्वेश्चन, ये आपसे बोल रहा है कि कोई भी, अ, कोई भी नहीं, आपको कोई जो दो क्वेश्चन है उनके आंसर करने हैं। Right to equality is related to ending the dash discrimination, यानी कि जो, अ, समानता का अधिकार है, राइट टू इक्वालिटी यानी समानता का जो अधिकार है वो किस चीज़ को, कौन से भेदभाव को ख़त्म करता है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो पहला है मोरल, दूसरा है सोशल या तीसरा है पॉलिटिकल। तो इसका आंसर है समानता का अधिकार, स-, जो हम सोशल मतलब हमारी जो, अ, सोसाइटी है उसमें हमें समानता दिलवाने में मदद करता है, ठीक है। तो इसका आंसर है सोशल। नेक्स्ट है abolition of untouchability also includes dash, यानी कि अबॉलिशन, अबॉलिशन का मतलब होता है किसी चीज़ को ख़त्म कर देना, निरस्त कर देना। अनटचेबिलिटी यानी छुआछूत, अगर हम छुआछूत को, अ, ख़त्म करते हैं तो उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं। अबोलिशन ऑफ टाइटल्स इसका आंसर है, यानी जो टाइटल हैं कि जैसे ये एस सी कास्ट से है, ये एस टी कास्ट से है, ये ओबीसी है, ये ब्राह्मण है, तो वो सारे जो टाइटल्स हैं उनका भी हमें आ, जो है निरस्त उनको भी करना पड़ेगा, उनको भी ख़त्म करना पड़ेगा। अबोलिशन ऑफ टाइटल्स भी इसमें आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको कोई भी दो क्वेश्चन इसमें करने हैं ट्वेंटी थर्ड में, दो नंबर का ये क्वेश्चन है। अभी तक हम पहले हमने एक एक मार्क्स के देखे, फिर अब हम दो दो मार्क्स के देख रहे हैं, ठीक है। तो इसमें आपसे कह रहा है कि फर्स्ट में in India writs are issued by, जो रिट्स होते हैं ना, आगे हम रिट्स पढ़ेंगे, तो जो इंडिया में रिट्स होते हैं वो कौन इशू करता है, तो इसका आंसर है सुप्रीम कोर्ट। रिट का मतलब होता है अलग अलग एक तरह से नियम, ठीक है, तो वो नियमों को कौन इशू करता है, कौन उनको आ, लोगों तक पहुंचाता है, लागू करता है बेसिकली, तो इसका आंसर है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। नेक्स्ट है it is an order to a lower court from a superior court to transfer the matter to it और to any other court for dividing the matter. यानी कि देखो आप जो है ना रिट्स हमारे पांच हैं, रिट्स हमारे पांच हैं, उन रिट्स के बारे में भी हम पढ़ेंगे जिनमें आपका आ जाता है आ, ये मैंडेमस, ठीक है, प्रोहिबिशन और सेरिटो सेरिटियोरी, ठीक है, तो ये आपके रिट्स हैं अलग अलग। अब इनमें से आपसे बोला गया है कि वो रिट कौन सा है जो ये कहता है कि अगर कोई लोअर कोर्ट यानी कि जो निचले दर्जे की कोर्ट है, अगर किसी भी मैटर को या किसी भी ऐसा कोई भी ऐसा केस है वो वो सॉल्व नहीं कर पा रही है, तो वो वो जो है वो उसको सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर देता है कि तुम अपने उस केस को किसी सुपीरियर मतलब तुमसे जो ऊपर कोर्ट है उसको ट्रांसफ़र कर दो। तो ये आपका आ, जो है सेरिटोरियल सेरिटोरियरी में आता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है it is an order by the court to the state to produce the person physically before it justify the confinement or release of that person. इसको हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। देखो इसमें ये रिट है, ये भी एक रिट है, ठीक है, हैबियस कॉर्पस और को वारंटो, ये रिट है। अब इन रिट में इसमें से आपसे बोला गया है कि वो कौन सी रिट है जो ये कहती है कोर्ट के द्वारा ये आदेश दिया जाता है। मान लीजिए कोई एक इंसान है, ठीक है, उसको आ, मतलब आ, ये कहती है ये रिट कि तुम फिजिकली, वो जो इंसान है वो फिजिकली हमारे अंडर आता है, कोर्ट कहती है। अगर उसको किसी भी प्रकार से आ, उस इंसान को आ, उसके ऊपर केस लगता है या उसके ऊपर कार्रवाई होती है, तो वो जो उसकी पर्सनली जो उसकी फिजिकल बॉडी है वो कोर्ट के अंडर आती है, और इसीलिए उसका जो वकील है, जो वकील है वो ये कह सकता है कि आप उसके ऊपर पूरी चीज़ें देखो, अगर उसको इलीगली आ, कहीं से भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है तो आप उसको देखोगे और आ, मतलब उसको फिर रिलीज भी किया जा सकता है अगर कोर्ट कहती है। तो इसका आंसर है हैबियस कॉर्पस। इसको और डिटेल में हम जो क्वेश्चन है आपका उसमें आएगा, जो लिखने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको अभी हम इतना ही समझते हैं। नेक्स्ट है ट्वेंटी फोर्थ, इसमें भी आपको कुछ क्वेश्चन के आंसर करने हैं। फर्स्ट है the proposal of impeachment of president can be moved in dash. तो जो इम्पीचमेंट है प्रेसिडेंट का, जो आ, मतलब राष्ट्रपति का जो इम्पीचमेंट होता है उसका प्रपोजल कहाँ मूव कर सकते हैं? Either house of the parliament, यानी कि कौन से पार्लियामेंट के दो हाउसेस हैं, एक तो है लोकसभा और एक है राज्यसभा। तो इसका आंसर है या तो हम लोकसभा में कर सकते हैं उसको या फिर हम राज्यसभा में उसको हम मूव कर सकते हैं, ठीक है। इम्पीचमेंट यानी जो प्रेसिडेंट अपनी बातें कहता है या कुछ भी अपनी जो है आ, कुछ भी नियम कानून या किसी को भी निरस्त करना चाहता है तो वो सारी बातें या तो हम लोकसभा में मूव कर सकते हैं या फिर राज्यसभा में कर सकते हैं। नेक्स्ट है what is the tenure of the president of India, यानी जो राष्ट्रपति है भारत का वह कितने साल के लिए राष्ट्रपति रहता है। टेन्योर का मतलब है कितने वर्ष तक उसका आ, जो है कार्यकाल रहता है। तो इसका आंसर है पाँच साल, फाइव इयर्स, ठीक है। ये आपको याद रखना है। वैसे तो पीएम का भी आपको पता है पाँच, हर पाँच साल बाद इलेक्शन होते हैं, अभी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में इलेक्शन हो रहे हैं पीएम के भी, तो इसका आपको याद ही होगा। नेक्स्ट है ट्वेंटी फिफ्थ। अब आपको यहाँ पर कोई भी दो का आंसर करना है। देखो जब भी आप अपने क्वेश्चन पेपर को देखो ना तो आप ये जरूर देख लेना कि इनमें हमें दो का आंसर करना है या सिर्फ कोई दो करने हैं या एक करना है। ऐसा ना हो कि इन ऐसे क्वेश्चन में जहाँ पर कोई चॉइस नहीं है वहां पर भी आप एक ही करके आ जाओ, ठीक है। तो ये गलती मत करना, ये भी आपका दो नंबर का है। फर्स्ट में आपसे पूछ रहा है to deal with financial affairs of the Panchayati Raj bodies dash is constituted, यानी कि जो फाइनेंशियल, फाइनेंशियल का मतलब होता है जो वित्तीय, वित्तीय मामले होते हैं वो पंचायती राज में आ, कौन सी बॉडी संभालती है, कौन सी बॉडी जो है बनाई जाती है, मतलब कौन सा ऐसा डिपार्टमेंट है या कमीशन है जो पंचायती राज के अंदर वित्तीय मामले, वित्तीय मामले मतलब जो पैसे के लेन देन वाले मामले होते हैं वो कौन सी बॉडी संभालती है। तो इसका आंसर हो जाएगा state finance commission, state finance commission, ठीक है। जो राज्य की फाइनेंस कमीशन होती है वो इस चीज को संभालती है। नेक्स्ट इसी में है in case of earlier dissolution urban local self governing bodies fresh elections are held within dash, यानी कि अगर जल्दी कोई भी मतलब सेल्फ गवर्निंग बॉडीज हैं, ठीक है, मतलब कोई भी ऐसे जस्ट फॉर एग्जांपल किसी भी उसमें कोई लोकसभा है वो डिसॉल्व हो गई है या गवर्नमेंट पहले से ही डिसॉल्व हो गई है, मतलब उसका कार्यकाल है पाँच साल का लेकिन वो पहले ही डिसॉल्व हो जाती है, मतलब उसको पहले ही जनता निरस्त कर देती है, खारिज कर देती है, तो उस केस में अर्बन लोकल जो सेल्फ गवर्निंग बॉडीज होती हैं उनके इलेक्शन कब हो सकते हैं? तो इसका आंसर है कितने दिनों बाद हो सकते हैं या कितने महीने के अंदर हो सकते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा छः महीने। आई होप आप इसको समझ गए होंगे। इसका मतलब ये था कि जो urban local self governing bodies होती हैं, आ, मतलब जो शहर शहर में जो सेल्फ गवर्निंग बॉडीज होती हैं वो कितने महीनों के भीतर अपना इलेक्शन कर सकते हैं अगर उन वो जल्दी डिसॉल्व हो जाती है तो, ठीक है। नेक्स्ट इसमें पूछा गया है the middle tier of Panchayati Raj is dash, यानी कि जो पंचायती राज है उसके बीच का टायर कौन सा होता है, उसके बीच की समिति कौन सी होती है, तो इसका आंसर है पंचायत समिति, ठीक है। उसके बीच में कौन सी समिति आती है, पंचायत समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये भी दो नंबर में है, पूछ रहा है फर्स्ट में Panchayati Raj was advocated by, यानी कि पंचायती राज कौन लेकर आए हमारे देश में, तो इसका आंसर है गांधी जी, ठीक है, महात्मा गांधी इसको आ, इन्होंने इसको इंट्रोड्यूस किया था। नेक्स्ट है the obligatory functions of municipal include, यानी कि सबसे ज़रूरी कंपलसरी बहुत ज़रूरी है ये कार्य म्युनिसिपल जो होते हैं, जो आपके एमसीडी होती है उसके लिए कौन सा कार्य सबसे ज़रूरी होता है, तो आपका इसमें ऑप्शन देखो वाटर सप्लाई यानी कि पानी का सप्लाई करना, पानी सबको पहुंचाना, टाउन प्लानिंग यानी जो शहर होते हैं, जो गाँव बस्तियां होती हैं उनकी प्लानिंग करना, या फिर हॉस्पिटल को मेंटेन करके रखना। तो इसका आंसर है वाटर सप्लाई। एमसीडी का काम आपने पता होगा आपको कि वो वाटर सप्लाई करती है, स्कूल्स वगैरह को संभालती है, हॉस्पिटल संभालना उसका काम नहीं है और टाउन प्लानिंग भी वो नहीं करती है। तो ऑब्वियसली इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा वाटर सप्लाई करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है ट्वेंटी सेवेंथ, ये भी दो नंबर में है, तो आपसे पूछा गया है फर्स्ट में the council of ministers is headed by dash, यानी कि जो मंत्रियों की सभा होती है, काउंसिल का मतलब क्या होता है, सभा, मंत्री मंत्री परिषद जो होता है उसकी सभाएं जो होती हैं वो किसके द्वारा हेड की जाती हैं, मतलब उसका हेड कौन होता है, ठीक है। तो इसका आंसर है प्राइम मिनिस्टर, यानी कि जो पीएम होता है देश का वो मंत्रियों की सभाओं को देखता है, ठीक है। तो जो जैसे कि अलग-अलग मंत्री हैं, जैसे सीएम होते हैं, चीफ मिनिस्टर्स होते हैं, ठीक है, और आपके जो हैं होम मिनिस्टर्स होते हैं, होम मिनिस्टर तो एक ही होता है, सीएम होते हैं बेसिकली जो, और उनके नीचे जो नीचे जो मिनिस्टर्स आते हैं जैसे अलग-अलग मिनिस्ट्रीज में, तो वो किसके अंडर आते हैं, वो पीएम के अंदर आते हैं, ठीक है, और उनकी सभाएं जो हैं वो पीएम देखता है। Next the council of ministers is responsible to, यानी कि जो आपकी मंत्री परिषद होती है, जो मंत्री परिषदों की जो सभा होती है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, यानी वो किसमें किसके अंडर आती है, तो इसका आंसर है लोकसभा, यानी कि उनकी जो सभाएं होती है वो सारी लोकसभा में होती है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। अब आ गया आपका सब्जेक्टिव। अभी तक हमने क्या देखा है, ऑब्जेक्टिव सारे क्वेश्चन देखे, अब हम देखेंगे सब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी लिखने वाला पार्ट। अब आप ये जरा नोटिस करो, 27 क्वेश्चन, चौवन अगर आपके 54 क्वेश्चन है उसमें से आधे क्वेश्चन 27 तो आपको ऐसे क्वेश्चन दे दिए जो कि बिल्कुल आपके लिए इतने इजी हैं, मतलब इतने इजी हैं कि आप टिक लगाने से ही हो जा रहा है। ठीक है, तो ये आपके लिए बहुत इजी है और आपको ज़रूर करना है आधे क्वेश्चन इनके, अगर आपको सब्जेक्टिव वाला पार्ट नहीं आ रहा है। और एक और मज़े की बात मैं आपको बताऊं, इन 27 क्वेश्चन में आप 8 क्वेश्चन और ऐड कर लो, क्योंकि जो मॉड्यूल है ना उसमें भी 8 क्वेश्चन ऐसे ही आपको मिलेंगे जिसमें कि आपको आ, क्या दी जाएगी, चॉइसेस। ठीक है, उसमें भी सिर्फ 2 क्वेश्चन होते हैं जो कि आपको लिखने होते हैं, तो ये कितनी अच्छी बात है ना। तो चलिए हम आपका ट्वेंटी एट क्वेश्चन, अब देखो यहाँ पर और दिया हुआ है, ये 2 नंबर का क्वेश्चन है और और दिया हुआ है, यानी या तो आपको ये करना है या फिर ये, लेकिन हम आपको दोनों करवाएंगे ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए पेपर के टाइम पे। देखो क्या करना है आपको, मैं आपको चीजें समझाऊंगी। जैसे कि पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा है define the meaning of liberalism, यानी लिबरलिज्म का मतलब सम-, समझाना है, उदारवाद क्या है ये समझाना है। HINDI वाले बच्चे ध्यान दें, उदारवाद क्या है आपको ये बताना है इस क्वेश्चन में। तो मैं आपको उदारवाद से रिलेटेड सारी चीजें समझाऊंगी और आपको 2 नंबर में कितना लिखना है ये भी मैं आपको बताऊंगी। अब आपको क्या करना है, इन चीज़ों को अपने दिमाग में सेट कर लेना है, क्योंकि आपको इनसे रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर आएंगे पेपर में, ये लिखवा के ले लो, क्योंकि ये सैम्पल पेपर जो आपका दिया गया है ना, ऑलमोस्ट क्वेश्चन इसी में से दिए जाएंगे, क्योंकि उनको भी पता है ना इसको भी कि बिल्कुल नया चीज़ें हैं बच्चों के लिए और समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा अगर चीज़ें आप अच्छे से समझती हैं तो। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं और लिखने वाले पार्ट पे आते हैं। अच्छा देखो, पीडीएफ जो है ना उसकी टेंशन मत लेना, telegram group है हमारा THCLASSES, जल्दी से ज्वाइन कर लो, पीडीएफ आपको वहीं मिल जाएगा। अब जैसे कि ये देखो answers जो है ना, इसके भी पीडीएफ मैं वहीं प्रोवाइड करवा दूंगी, जल्दी जल्दी ज्वाइन करो हमारे ग्रुप को, सो दैट आपको कोई भी दिक्कत ना आए। ओके, ज्वाइन जरूर करिएगा और पीडीएफ आपको वहीं मिल जाएगा, नोट्स वगैरह बनाने की आपको ज़रूरत नहीं है, वीडियो जल्दी से देख लो आराम से। लिबरलिज्म हमसे पूछा था, देखो लिबरलिज्म समझने से पहले मैं आपको लिबरल का मतलब समझाती हूँ। लिबरल का मतलब क्या होता है, आजाद। ठीक है, आजाद यानी कि ऐसा, अ, आप कह सकते हैं ऐसी एक विचारधारा जिसमें कि सभी मनुष्य उनके आजादी है उनके पास, ठीक है, वो कुछ भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। आज़ादी का मतलब ये नहीं है किसी के घर में घुस के जो भी तोड़फोड़ करनी है वो कर दो, वो मतलब नहीं है इसका। इसका मतलब ये है कि जो उदारवाद होता है ना, ये लिबरलिज्म होता है, इसमें ये होता है कि अगर किसी के साथ कुछ गलत हो रहा है तो वो आज़ादी से अपने खिलाफ, अपने सामने वाले के खिलाफ, जो उसके सामने कुछ भी गलत कर रहा है उसके खिलाफ बोलने की उसको आज़ादी है, कहीं भी जाने की उसको आज़ादी है, कहीं से भी उसको रोका नहीं जा सकता। तो ये चीज़ इसमें आती है। देखो अब इसको समझते हैं। Liberalism is the theory and practice of individual liberty, यानी लिबरलिज्म जो है वो थ्योरी है, थ्योरी यानी एक विचारधारा है और एक प्रैक्टिस है। प्रैक्टिस का मतलब होता है कि एक इस तरीके से इसको अपनाया जाए जिसमें क्या आता है, इंडिविजुअल लिबर्टी, यानी कि जो एक मनुष्य है उसके पास उसकी व्यक्तिगत आज़ादी हो, लिबर्टी यानी आज़ादी, जुडिशियल डिफेंस यानी कि कानून के द्वारा उसको जो है रक्षा मिले, कानून रक्षा उसको दी जाए, एंड कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेट, और जिस स्टेट में वो रह रहा है, जिस राज्य में वो रह रहा है, वो संवैधानिक राज्य हो, यानी वहां पर कानून माना जाए, जो संविधान है उसके हिसाब से सारी चीजें हों। ये हमारा होता है लिबरलिज्म। उम्मीद करती हूँ इंग्लिश वाले बच्चे समझ गए होंगे, हिंदी वालों को समझाते हैं अब। उदारवाद या लिबरलिज्म वो विचारधारा है जिसके अंतर्गत मनुष्य को विवेकशील प्राणी मना, मानते हुए, मतलब विवेकशील प्राणी है, विवेकशील का क्या मतलब होता है, ज्ञानी प्राणी है, ये मानते हुए सामाजिक संस्थाओं को मनुष्य की सूझबूझ और सामूहिक प्रयास का परिणाम समझा जाता है। उदारवाद की उत्पत्ति को सत्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ से देखा जा सकता है। जॉन लॉक को उदारवाद का जनक माना जाता है, यानी कि father of liberalism, father of liberalism कौन है, जल्दी बताओ, फादर ऑफ लिबरलिज्म कौन है? जॉन लॉक, ठीक है, जॉन लॉक। तो ये हमारे फादर फादर ऑफ लिबरलिज्म या फिर उदारवाद के पिता या जनक आप बोल सकते हैं। आरंभिक उन्नायकों में एडम स्मिथ और जेरेमी बेंथम के नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं, ठीक है। तो इनके नाम कौन-कौन से, आरंभिक मतलब स्टार्टिंग में अगर हम देखें तो एडम स्मिथ का नाम आता है और सेकंड में जेरेमी बेंथम का नाम यहाँ पर आता है। उसके बाद इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, describe Gandhi's concept of Sarvodaya, यानी कि सर्वोदय जो गांधी जी का कॉन्सेप्ट है, गांधी जी की एक विचारधारा है सर्वोदय, उसका मतलब आपको समझाना है। देखो सर्वोदय का मतलब, देखो सर्वोदय क्या होता है, सर्वोदय का मतलब होता है सर्व, सर्व यानी कि सब, ठीक है। ओदय ये बना है दो शब्द, सर्व जमा उदय, यानी कि सर्व का मतलब होता है सबका, ठीक है, उदय का मतलब होता है कि सबका विकास हो बेसिकली। तो सबका विकास, गांधी जी चाहते थे कि सबका उदय हो, सबका विकास हो। इंग्लिश में देखो, Gandhi ji concept of Sarvodaya sums up his views on the kind of society. यानी गांधी जी का जो सर्वोदय कॉन्सेप्ट है वो सम अप करता है कि वो इस तरीके की, किस तरीके की सोसाइटी चाहते थे। ही यूज टू ड्रीम, किस तरीके की के समाज का वो सपना रखते थे। Sarvodaya as Gandhi ji had visualised, मतलब सर्वोदय जो गांधी जी ने विजुअलाइज किया था, उन्होंने सोचा था, is the greatest good of all the members of the society. मतलब वो चाहते थे कि जो समाज में रह रहे लोग हैं, जो भी जितने भी सदस्य हैं समाज के, उनका सभी का ग्रेटेस्ट गुड हो, मतलब सभी का भला हो। It is the welfare of all, मतलब सभी का इसमें वेलफेयर आए, मतलब जो उनका सही है वो उसमें आए। The concept of good in Sarvodaya is not merely material, it is moral and spiritual as well. यानी ये सिर्फ ना मटेरियल, मटेरियल का मतलब होता है कोई एक चीज़ ला के ना दे दे लोगों को, मटेरियल मतलब कोई एक ऐसी चीज़ ना दे दे कि हाँ लो इससे तुम्हारा विकास होगा, इसका मतलब ये नहीं है। इसका मतलब ये है कि ये मोरल हो, मोरल का मतलब सभी लोग अच्छे काम करें, स्पिरिचुअल हो मतलब सभी लोग धार्मिक बने, ठीक है, सभी लोग धार्मिक बने और धार्मिक बनकर अपना विकास करें, ठीक है। तो इसमें बेसिकली ये बताया गया है। तो गांधी जी की सर्वोदय की अवधारणा, यानी सर्वोदय की जो धारणा है उनकी, जो मैंने इंग्लिश में बताया सेम वही है कि ये उनके विचारों का सार प्रस्तुत करती है कि वो कैसा सपना देखते थे, कैसा समाज हो उनके प्रकार से, ठीक है। और सर्वोदय ये कहता है कि गांधी जी ने जैसी कल्पना की थी सबसे बड़ी है भलाई, यानी सभी सदस्यों की भलाई हो, जब हमने यहाँ पढ़ा था वेलफेयर ऑफ ऑल, एंड इसी में है सबका कल्याण हो। इसमें ये भी कहते हैं गांधी जी कि सब जो है अच्छाई, इसमें अच्छाई, सर्वोदय में अच्छाई का केवल मतलब भौतिक नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि मटीरियलिस्ट, मटीरियलिस्टिक किसी का वो हो जाए, कल्याण हो जाए, इसका मतलब है नैतिक, यानी सभी लोग अच्छे काम करें, सही तरीके से रहें और आध्यात्मिक भी हों, स्पिरिचुअल भी हों, ठीक है। उम्मीद करती हूँ समझ गए होंगे आप। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम अपना देख लेते हैं जो कि है आपका twenty ninth question. So the question is, what do you understand by federal system of India? यानी कि हमारा जो फेडरल सिस्टम है, सॉरी गवर्नमेंट का जो फेडरल सिस्टम है उससे आप क्या समझते हैं? तो संघीय सरकार प्रणाली, संघीय सरकार प्रणाली या फेडरल गवर्नमेंट सिस्टम, फेडरल का मतलब है यहाँ पर संघीय, संघीय, संघीय का क्या मतलब होता है ये समझ लो पहले। संघीय का मतलब है होता है जहां पर कई संघ हो। तो हमारे जो सरकार है, जो भारत की सरकार है, उसमें कई सारे संघ हैं, संघों में ये बनी हुई है। संघ का मतलब क्या होता है कि इसके अलग-अलग आप कह सकते हैं डिपार्टमेंट है। तो इसमें आप क्या समझते हैं, इसका क्या मतलब है, ये आपसे पूछा गया है। तो देखो, in a federal government system यानी कि संघीय सरकार प्रणाली में there is a two tier of government with well assigned powers and function, यानी कि सरकार के इसमें दो स्तर होते हैं। संघीय सरकार प्रणाली में दो सरकार, दो स्तर होते हैं सरकार के, जिनको अलग-अलग शक्तियां और कार्य सौंपे जाते हैं। In this system, the central government and the state governments act within a well-defined sphere, coordinate and at the same time acts independently. यानी कि ये जो संघीय सरकार प्रणाली है, इसमें दो संघ कौन-कौन से हैं? एक तो है केंद्र सरकार का, ठीक है, इसमें एक आता है केंद्र सरकार का स्तंभ, सेकंड है इसमें जो राज्य सरकार होती है उसका। केंद्र सरकार कहाँ है? भारत की दिल्ली में, और राज्य सरकार अलग-अलग राज्य की अलग-अलग है। तो ये जो कहता है, ये जो संघीय सरकार प्रणाली है, इसमें इस व्यवस्था में केंद्र सरकार और राज्य सरकारें एक सुपरिभाषित दायरे, दायरे में काम करती हैं। मतलब पहले से इनको इनका दायरा बता दिया गया है कि इसमें आपको काम करना है, समन्वय करती है और काम करती है, और उसी समय स्वतंत्र रूप से भी ये काम करती है। मतलब ये एक दूसरे पर डिपेंड भी हैं, लेकिन अलग-अलग भी हैं, इनकी अलग-अलग पहचान भी है, ठीक है। Next question thirty, state the definition of sustainable development. Very important question और बहुत आसान क्वेश्चन है, दो नंबर में है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है और इसके बारे में आपसे पूछा गया है। तो देखो, सतत विकास, या कई बार HINDI में पूछ लिया जाता है सतत पोषणीय विकास। सतत पोषणीय विकास का क्या मतलब है ये आपको बताना है बेसिकली। तो सतत पोषणीय विकास या सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि has been defined on meeting the needs of the present generation without compromising the need of future generation. यानी कि सेम सिंपल भाषा में अगर हम बोलें तो आज की जो हमारी वर्तमान पीढ़ी है वो इस तरीके से सभी संसाधनों का इस्तेमाल करे, रिसोर्सेज का इस्तेमाल करे कि आगे आने वाली जो भावी पीढ़ी है उनको किसी भी तरीके की दिक्कत ना आए, समझे। यानी ये विकास की वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा पर्यावरण और प्राकृतिक संसाधन, जो भी हमारा पर्यावरण है, एनवायरनमेंट है, और हमारे जो भी प्राकृतिक संसाधन है, जो भी हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं, नेचुरल रिसोर्सेज कौन से आप सभी को पता है, हमारे नेचुरल रिसोर्सेज है जो कि खत्म होने की कगार पर हैं, उनको नुकसान पहुंचाए बिना वर्तमान पीढ़ी तथा भावी पीढ़ी यानी कि जो आने वाली पीढ़ी है उसके जीवन की गुणवत्ता में सुधार करना। मतलब जो हम प्रेजेंट, हम मान लीजिए हम जो प्रेजेंट जनरेशन है वो इस तरीके से विकास करें, इस तरीके से अपना जो है आगे चीज़ों को करें कि उससे जो आगे आने वाली पीढ़ी है उसको कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है। यानी आपको पता है कि जो कोयला है वो हमारा अनवीनीकरणीय साधन है, मतलब उसका हम दोबारा नहीं बना सकते। तो ऐसी चीज़ें जो उनको हम दोबारा नहीं क्रिएट कर सकते तो उनको ख़त्म ना करें, यानी प्रेजेंट जनरेशन उसको इस तरीके से इस्तेमाल करे कि आगे आने, आने वाली जो पीढ़ी है वो भी आराम से उस चीज़ को आ, ले पाए या ग्रहण कर पाए। नेक्स्ट थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन इसमें और दिया हुआ है, तो दोनों में से कोई एक करना है, हम दोनों करेंगे। फर्स्ट में आपसे पूछा गया है outline the two conditions when emergency is proclaimed in the country. दो नंबर में है, तो आपको दो ऐसी कंडीशन बतानी है जिसमें कि इमरजेंसी लगाई जाती है, ठीक है। इमरजेंसी का मतलब क्या होता है कि अगर कोई भी आ, इसी इस प्रकार की आ, वो आ, इस तरीके से वो लगाना कि इमरजेंसी हो जाए, ठीक है। देखो तो सबसे पहला है इमरजेंसी लगाने का सबसे पहला कंडीशन होता है कि when there is a war और एक्सटर्नल अग्रेशन, यानी जब कोई युद्ध या बाहरी आक्रमण हो, जब भी अगर भारत पर किसी भी प्रकार का युद्ध, वॉर के खतरे बनते हैं, ठीक है, तब इमरजेंसी लगाई जाती है। समझे? इमरजेंसी कब लगाई जाती है? जब किसी भी प्रकार से युद्ध या बाहरी आक्रमण की, बाहर का कोई देश है वो हमारे ऊपर आक्रमण कर सकता है, तो उस टाइम पे इमरजेंसी लगाई जाती है। इमरजेंसी का मतलब ये होता है कि कोई भी जो है घर से बाहर ना निकले, ठीक है, अपने अपने घरों में रहे और किसी भी प्रकार की सारी जो चीज़ें होती हैं वो सारी रुक जाती हैं बेसिकली। नेक्स्ट है when it becomes possible for the government of a state to be carried on in accordance with the constitution, यानी जब किसी राज्य की सरकार बनना असंभव हो जाए, संविधान के अनुसार उसे चलाना ही असंभव हो जाए, समझे? यानी कोई भी ऐसा राज्य है जिसकी सरकार ही नहीं बन पा रही है संविधान के अनुसार, तब भी इमरजेंसी लगाई जा सकती है, क्योंकि एक राज्य की अगर सरकार नहीं होगी तो वो राज्य चलेगा कैसे, बाकी राज्यों को भी अपनी जो है चीज़ों को रोकना पड़ेगा। नेक्स्ट थर्ड कंडीशन है if the credit और financial stability of the country is threatened, यानी कि यदि देश की साख या वित्तीय स्थिरता को खतरा हो। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी यानी जो हमारी जो भी पैसे से रिलेटेड चीज़ें हैं, जो भी हमारे देश में जितना भी धन है या वित्तीय स्थिरता है, उसमें अगर कोई भी खतरा आ जाए या दूसरा जो देश है वो हमारे ऊपर कब्जा करने के बारे में सोचे कि इनके पास पैसा नहीं है या हमने तुम्हें उधार दिया, तुम हमारा वापस नहीं दे पा रहे उधार, तो तब भी एक जो है इमरजेंसी लगाई जाती है। अब इसी में और करके नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है explain any two effects of national emergency, यानी राष्ट्रीय स्तर पर जब इमरजेंसी लगाई जाती है तो उसके आपको दो इफेक्ट्स बताने, क्या प्रभाव पड़ते हैं। तो ये भी दो नंबर का क्वेश्चन है। तो इसका आंसर देखो, जब भी आपातकाल लगाया जाता है, इमरजेंसी को HINDI में आपातकाल बोलते हैं, तो जब भी राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है तो उससे कई सारे जो है परिणाम निकल कर आते हैं। The declaration of national emergency has far reaching effects both on the rights of individuals and in the autonomy of the states in the following manner. यानी कि जब राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जाती है तो दोनों पर, दोनों पर किस पर, व्यक्तियों के अधिकारों पर भी और राज्य की स्वायत्तता निम्नलिखित प्रकार से उन पर दूरगामी प्रभाव पड़ते हैं। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं, सबसे पहले जब भी अगर इमरजेंसी लगाई जाती है तो आपको पता है इंदिरा गांधी जी ने इमरजेंसी लगाई थी। आपको कमेंट में बताना है कौन से सन में और क्यों लगाई थी उन्होंने इमरजेंसी, क्यों लगाया था आपातकाल। तो सबसे पहली बात जो आती है ना, तो जब भी इमरजेंसी लगती है तो व्यक्तियों से उनके अधिकार छीन लिए जाते हैं, जो हमें मौलिक अधिकार दिए गए हैं, जैसे कि जो मैंने आपसे पूछा था क्वेश्चन, छह अधिकार में दिए गए हैं, स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, तो ये सारे अधिकार जो हैं हमसे कुछ समय के लिए छीन लिए जाते हैं। और राज्य जो है, मतलब जो स्टेट्स हैं, उनसे भी उनके कुछ अधिकार या कुछ ऑटोनॉमी उनसे छीन ली जाती है। तो इनका काफी असर पड़ता है। तो पहला असर क्या है, the most significant effect is that the federal form of the constitution changes into unitary. The authority of the centre increases and the parliament assumes the power to make laws for the entire country or any part thereof, even in respect of subjects mentioned in the state list. यानी इसका ये मतलब है, सबसे महत्वपूर्ण या सबसे इंपॉर्टेंट प्रभाव क्या है संविधान के संघीय स्वरूप का। यानी जो संविधान का संघीय स्वरूप है ना, फेडरल रूप है, वो बदल दिया जाता है और वो फिर एकात्मक बन जाता है। मतलब संविधान ही सिर्फ यूनिटरी रह जाता है। एकात्मक का मतलब ये है कि जो संघीय है, मतलब जो सेंट्रल है, आपको पता है संविधान सेंट्रल उस पे भी चलता है और हमारे जो है स्टेट उस पे भी चलता है। तो वो चीज बदल के सिर्फ सेंट्रल, जो भी सेंटर में चीजें होंगी वो सारी स्टेट में भी लागू की जाती हैं, तो वो एकात्मक हो जाता है। केंद्र का अधिकार बढ़ता है, तो मैंने आपको बताया सेंट्रल जो अधिकार है, सेंट्रल राइट्स, वो बढ़ जाते हैं और संसद पूरे देश या किसी के लिए कानून बनाने की शक्ति फिर रखती है। तो मतलब वो अकेले, संसद जो है अकेले पूरे देश के लिए भी कानून बना सकती है या फिर किसी एक व्यक्ति के लिए भी वो कानून बना सकती है, उसकी शक्ति उसके पास आ जाती है जब भी इमरजेंसी लगाई जाती है। उसका भाग यहाँ तक कि राज्य सूची में उल्लिखित विषयों के संबंध में भी वो जो है परिवर्तन कर सकते हैं। अब इसका सेकंड जो परिणाम है वो है the president of India can issue directions to the state as to manner as to the manner in which the executive power of the state is to be exercised. यानी कि भारत के जो राष्ट्रपति हैं वो राज्यों को किस प्रकार से निर्देश जारी कर सकते हैं और राज्य की कार्यकारी शक्ति का प्रयोग वो किस तरीके से किया जाना चाहिए, वो प्रेसिडेंट के हाथों में आ जाता है। तो जो राष्ट्रपति होते हैं ना, देश के, अगर इमरजेंसी लगाई जाती है उनके पास ये अधिकार आ जाता है कि वो जो राज्य हैं उनको ये बता सकते हैं कि तुम्हें ये काम इस तरीके से करना है, ठीक है, और कौन से काम को कैसे कहाँ करना है इस्तेमाल। नेक्स्ट थर्टी सेकेंड क्वेश्चन है, यानी थर्टी टू क्वेश्चन है, इसमें भी और दिया हुआ है। तो पहला क्वेश्चन है explain the two eligibility conditions for the appointment of a Rajya Sabha member, यानी कि राज्यसभा का मेंबर बनने के लिए, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए कौन-कौन सी आ, आपके पास चीजें होनी जरूरी हैं, एलिजिबिलिटी क्या होती है इसकी, यानी कि आ, क्या ऐसी चीजें हैं जो महत्वपूर्ण हैं जो आपको राज्यसभा का सदस्य बना सकती हैं। तो उसके लिए सबसे पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है ही, शी और ही, यानी कि अगर पुरुष है तो ही, अगर महिला है तो she should be a citizen of India, यानी वो भारत का नागरिक जरूर हो, ठीक है, and at least thirty years of age, यानी उसकी उम्र कम से कम तीस वर्ष की हो। अगर किसी को जो है राज्यसभा का सदस्य बनना है तो उसकी उम्र कम से कम तीस वर्ष हो, ठीक है, और वो भारत का नागरिक हो। नेक्स्ट, शी और he should be registered as a voter in the state from which he is seeking election to the Rajya Sabha, यानी उसे उस राज्य में मतदाता के रूप में पंजीकृत होना चाहिए जहां से वह राज्यसभा के लिए चुनाव में लड़ना चाहता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई ऐसा इंसान है जो दिल्ली से राज्यसभा चुनाव लड़ना चाहता है तो वो दिल्ली में उसका एक वो जो वोटर वो है ना, वो होना चाहिए, मत, मतलब वो मतदाता के रूप में दिल्ली में रजिस्टर्ड होना चाहिए और पंजीकृत उसको होना जरूरी है, तभी वो मतदाता का चुनाव वहां से लड़ सकता है। नेक्स्ट है explain the two eligibility conditions for the appointment of a Lok Sabha member, यानी कि लो, ये तो हमने पढ़ा राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए, अगर आपको लोकसभा का सदस्य बनना है तो आपके पास क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो फर्स्ट है शी और he should be a citizen of India, ये तो जरूरी है कि वो भारत का नागरिक हो, ठीक है, and must not be less than twenty five years of age, यानी कि उसकी उम्र कम से कम पच्चीस वर्ष होनी चाहिए, पच्चीस वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। राज्यसभा का बनने के लिए होनी चाहिए तीस वर्ष से ऊपर उम्र, और अगर लोकसभा का सदस्य बनना है तो होनी चाहिए पच्चीस से ऊपर उम्र, ठीक है। Must not be convicted by court with imprisonment of two or more years and must be the voter of any constituency of India, यानी न्यायालय द्वारा जो हमारी कोर्ट है उसके द्वारा दो या दो से अधिक वर्ष का कारावास की सजा ना दी गई हो उस इंसान को। जैसे मान लीजिए कल को कोई भी इंसान है, आ, कोई एस नाम से इंसान है, वो आ, जो है लोकसभा का सदस्य बनना चाहता है, लेकिन उसके नाम पे केस दर्ज है या फिर वो दो साल से ज्यादा की सजा काट कर आ चुका है, तो वो सदस्य नहीं बन सकता। तो ऐसा सदस्य जो कि लोकसभा का मेंबर बनना चाहता है या अपॉइंट अपॉइंटेड होना चाहता है वहाँ, तो उसके ऊपर ना तो कोई कारावास की सजा हो, ना उसके ऊपर कोई केस लगाया गया हो, ना वो कभी जेल गया हो, ठीक है। और भारत के किसी भी निर्वाचन क्षेत्र का मतदाता होना चाहिए।
हमने पीछे देखा कि अगर हमें राज्यसभा का मेंबर बनना है तो हमें जिस भी हम स्टेट से वहाँ का मेंबर बनना चाहते हैं तो वहाँ का हमारे पास मतदाता पंजी, हम वहाँ पे मतदाता होने चाहिए, मतलब वोट हमारा वहाँ का होना चाहिए। लेकिन इसमें आपसे बोला गया है कि किसी भी निर्वाचन क्षेत्र, जरूरी नहीं है कि आप उसी निर्वाचन क्षेत्र से उठो और वहीं का आपके पास जो है वोटर आईडी होना चाहिए। आप कोई भी वोटर आईडी, मतलब किसी भी क्षेत्र का वोटर आईडी या मतदाता जो है हो सकते हैं। नेक्स्ट थर्टी थ्री क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा गया है explain the two jurisdiction areas of Supreme Court, यानी कि ये दो नंबर का क्वेश्चन है कि सुप्रीम कोर्ट के दो आपको बताने हैं कि जुरिस्डिक्शन क्या होने चाहिए, ठीक है। हाँ, एक बार दोबारा देख लीजिए क्वेश्चन। यहाँ पर आपसे बोला गया है कि सुप्रीम कोर्ट किन किन उसमें, किन किन न्याय के उसमें काम करता है, ठीक है, कौन कौन से एरिया में वो सुप्रीम कोर्ट किस तरीके से काम करता है। देखो, disputes between the government of India on the one side and one or more states on the other side. देखो, अगर किसी भी एक गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट है इंडिया की, ठीक है, उसके बीच और आ, कई राज्यों के बीच, कई स्टेट्स के बीच या किसी एक स्टेट के बीच डिस्प्यूट हो रहा है। डिस्प्यूट का मतलब होता है विवाद हो रहा है, ठीक है, विवाद हो रहा है, तो उस समय पे सुप्रीम कोर्ट ये विवाद सुलझाती है। तो सुप्रीम कोर्ट क्या काम करती है, इनका विवाद सुलझाती है। ऐसा नहीं कि कोई भी जाके सुप्रीम कोर्ट में बोल देगा कि मेरा केस लड़ो, ऐसा नहीं होता है। अगर भारत सरकार और राज्यों के बीच, स्टेट के बीच डिस्प्यूट हो रहा है, विवाद हो रहा है, तब सुप्रीम कोर्ट आती है और इनके डिस्प्यूट को सुलझाने का वो काम करती है। या फिर डिस्प्यूट बिटवीन टू और मोर स्टेट, अगर आ, दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स का विवाद हो रहा है ना, तब भी इसका काम होता है कि सुप्रीम कोर्ट आए और इनके विवादों को सुलझाए। तो एक तरफ तो भारत सरकार और दूसरी ओर जो एक या एक से अधिक राज्य है उनके बीच का विवाद सुलझाने का काम करती है, और इसके अलावा एक या दो या दो से अधिक राज्यों के बीच का विवाद सुलझाने का ये काम करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में देखो, why Supreme Court is called protector of fundamental rights, explain करना है आपको। तो आपको बताना है कि जो सुप्रीम कोर्ट है, जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है यानी सर्वोच्च न्यायालय है, जो सबसे ऊंचा न्यायालय है, वो एक प्रोटेक्टर कैसे है, मतलब जो फंडामेंटल राइट्स हमारे मौलिक अधिकारों का रक्षक कैसे है सुप्रीम कोर्ट। तो देखो, the Supreme Court has concurrent right with the high courts to issue directions, orders and writs for enforcement in enforcement of fundamental rights. यानी उच्चतम न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय है उसको उच्च न्यायालयों के साथ जारी करने का समवर्ती अधिकार है। मौलिक अधिकारों को लागू वो कर सकता है, उसके लिए निर्देश दे सकता है, आदेश दे सकता है और रिट भी वो बना सकता है। ठीक है, these are in the nature of the writs of habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari and quo warranto. यानी इन इनके अंदर कौन कौन से रिट आते हैं, इनकी प्रकृति में कौन से रिट आते हैं। पहला है बंदी प्रत्यक्षीकरण, इनको हम बहुत अच्छे से अभी आगे समझेंगे। फिर है परमादेश, निषेध, इनका रिट जो है आता है सर्टियोररी और quo warranto. These writs make the Supreme Court protector and guarantor of fundamental right. यानी ये जो रिट्स हैं ये सर्वोच्च न्यायालय को बनाते हैं मौलिक अधिकारों के रक्षक और उनकी उनके गारंटर, यानी गारंटी जो है मौलिक अधिकारों की इन रिट्स के द्वारा मिलती है। तो ये रिट्स को हम अच्छे से आगे समझेंगे, पहले हम दूसरे क्वेश्चन समझ लेते हैं। थर्टी फोर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है name the two parts in the constitution in which the core of federalism have been enumerated. दो नंबर का ये क्वेश्चन है, आपको बताने हैं कि जो संविधान है उसमें आपको दो ऐसे अंग बताने हैं जिसमें कि हमें फेडरलिज्म के बारे में बताया गया है कि फेडरलिज्म किस तरीके से लगाया जाता है। ठीक है, तो देखो आ, कौन से मतलब कौन से पार्ट्स में है ये, तो हमें जो है the relation between the centre and the states which constitute the core of federalism have been enumerated in parts 11 and 12 of the constitution. यानी केंद्र और राज्यों के बीच संबंधों का मूल क्या है, फेडरलिज्म का मतलब होता है मूल क्या है उनका, संबंधों का मूल क्या है, तो ये हमें फेडरलिज्म संघवाद, ठीक है, वो हमें कहाँ मिलता है, संविधान के भाग 11 और 12 में। तो ये आपको याद रखना है, भाग 11 और 12 में हमें देखने को मिलता है। ये पार्ट्स हैं जिसमें हमें फेडरलिज्म फेडरलिज्म के बारे में या संघवाद के बारे में देखने को मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the two effects after the imposition of the president's rule. यानी कि आ, आ, जो प्रेसिडेंट्स रूल है, जो राष्ट्रपति का रूल है, राष्ट्रपति अगर कोई भी रूल देता है, ठीक है, नियम देता है, तो उसके क्या इफेक्ट्स पड़ते हैं अगर कोई उसका इम्पोजिशन कर रहा है, उसके खिलाफ आवाज उठा रहा है। ठीक है, अगर प्रेसिडेंट जो है कोई भी कोई भी किसी भी प्रकार का रूल दे रहा है, उसके खिलाफ अगर किसी ने आवाज उठाई तो उसका क्या इफेक्ट पड़ता है। The president can assume to himself all or any of the functions of the state government और he may vest all or any of those function with the governor or any other executive authority. तो राष्ट्रपति जो है राज्य के सभी या किसी भी कार्य को अपने ऊपर ले सकता है। मतलब राज्य के, स्टेट के जितने भी काम हैं, कोई भी काम या सभी काम, वो अपने ऊपर ले सकता है। सरकार या वह उन सभी या उनमें से किसी भी कार्य को राज्यपाल को सौंप सकता है। या सरकार का कोई ऐसा काम है जो प्रेसिडेंट को लग रहा है, राष्ट्रपति को लग रहा है कि ये काम जो है राज्यपाल को करना चाहिए या फिर गवर्नर को करना चाहिए, तो वो काम वो सौंप सकता है उसको, या कोई भी कार्यकारी प्राधिकारी को भी वो काम सौंप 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 दिया जा सकता है, ठीक है। तो राष्ट्रपति के पास ये पावर है और अगर ऐसे में कोई उसके खिलाफ आवाज उठाता है तो वो उसको मतलब भंग कर सकता है। मान लीजिए राज्य जो राष्ट्रपति राज्य विधानसभा को भंग कर सकता है, उसके पास ये ताकत है कि विधानसभा जो है उसको भंग करने की शक्ति रखता है, या उसके अधीन कर सकता है निलंबन, यानी उस, उसको उसको निलंबित कर सकता है, यानी सस्पेंड भी कर सकता है। The president may dissolve the state legislative assembly, ठीक है, SLA, state legislative assembly जो है विधानसभा, राज्य विधानसभा, उसको जो है डिसॉल्व कर सकता है, भंग कर सकता है, या फिर उसको सस्पेंशन में डाल सकता है, ठीक है, सस्पेंड भी किया जा सकता है। Next question 36, mention the two function of the speaker of Lok Sabha, यानी कि दो नंबर का ये क्वेश्चन है, लोकसभा का जो स्पीकर रहता है उसके कोई भी दो फंक्शन, दो भी कोई भी दो कार्य आपको बताने हैं। तो देखो जो लोकसभा का अध्यक्ष है या स्पीकर है उसके जो बेसिक फंक्शन है is to preside over the house and conduct the meetings of the house in orderly manner. पहला काम है उसका अध्यक्ष का मूल कार्य सद, सदन की अध्यक्षता करना, यानी देखना कि कौन किस तरीके से क्या बात कर रहा है। आपने देखा होगा ना कि पूरी लोकसभा रहती है, राज्यसभा रहती है, तो उसमें इस तरह इस तरफ तो जो है जज बैठाया जाता है, कोई भी आप मान लीजिए, और इधर बहुत सारे डेस्क लगाए जाते हैं। आपने देखा होगा लोकसभा टीवी पे जो दूरदर्शन टीवी आता है, तो वहां पर वो लोग डेस्क पर हाथ हाथ मतलब मारते हैं, तो इसका मतलब वो क्लैप कर रहे हैं। तो जो स्पीकर होता है ना, ये जो स्पीकर है यहाँ जो बैठाया जाता है, उसका काम होता है कि सब चीजों कंडक्ट करना, ठीक है, कोई किसी को गलत ना बोले, और जो संचालित जो संचालन हो रहा है पूरी बैठक का वो व्यवस्थित ढंग से हो सके, ठीक है। All the bills, reports, motions and resolutions are introduced with speaker's permission, यानी सभी जो विधेयक हैं, रिपोर्ट हैं, प्रस्ताव हैं या संकल्प हैं, वो सारे अध्यक्ष की अनुमति, स्पीकर की अनुमति होगी तभी वो सारे वहां पर प्रस्तुत किए जा सकते हैं। अगर ये अनुमति नहीं देगा तो कोई भी कुछ भी प्रस्तुत नहीं कर सकता। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, explain financial functions of parliament, यानी जो पार्लियामेंट है उसके फाइनेंशियल वित्तीय कार्य क्या हैं, वित्तीय कार्य आपसे पूछा गया है इसमें, ये भी दो नंबर का सवाल है, तो चलो ये भी देख लेते हैं। The parliament performs important financial function, यानी जो संसद है उसके बहुत महत्वपूर्ण वित्तीय कार्य होते हैं, वो बहुत महत्वपूर्ण वित्तीय कार्य करती है। It is the custodian of the public money, यानी वो जनता का पैसा का संरक्षक है।
ठीक है। तो संसद का जो मेन काम होता है कि जनता का पैसा किसी भी गलत हाथ में ना जाए, ठीक है। It controls the entire purse of the central government, यानी कि केंद्र सरकार के संपूर्ण धन, पर्स का मतलब यहाँ पर है पूरा जो धन है उसको भी नियंत्रित करती है, उसको भी बचा कर रखती है। No money can be spent without its approval, यानी कोई भी पैसा मतलब अगर इसकी मंजूरी नहीं दी जाती तो वो पैसा कुछ भी खर्च नहीं किया जा सकता, ठीक है। इसकी मंजूरी के बिना कोई भी पैसा खर्च नहीं कर सकता। This approval may be taken before the actual spending और in rare cases after the spending, यानी ये मंजूरी जो है वो पैसा खर्च करने से पहले भी ली जा सकती है और दुर्लभ मामलों में, यानी बहुत कम ऐसे मामले होते हैं कि खर्च करने के बाद इससे मंजूरी ली जाए। The budget is approved by the parliament every year. और आपको पता है हर साल हमारे यहाँ बजट निकाला जाता है, जो कि अभी हमारी फिलहाल की जो वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमन, इन्होंने हमारा बजट निकाला है। तो ये जो बजट है ना, ये संसद के द्वारा ही अनुमोदित किया जाता है, यानी अप्रूव किया जाता है हर साल, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गया होगा ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 37, explain the meaning of environmental degradation, यानी कि जो आ, हमारी प्राकृतिक जो प्रकृति है उसका किस तरीके से ह्रास हो रहा है, वो किस तरीके से खत्म होती जा रही है, वो आपको इसमें बताना है। 2 नंबर का ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखो इसका answer, all human activities have an impact on environment and in the last 2 centuries the human influence on environment has increased manifold due to the rapid population. यानी जितनी भी मानवीय गतिविधियां हैं, जितनी भी हम काम करते हैं, एक्टिविटीज करते हैं, उनका पर्यावरण पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। और अगर पिछली 2 शताब्दी, जो हमारी पिछली 2 सेंचुरीज की हम बात करें, तो उसमें तेजी से बढ़ती जनसंख्या के कारण पर्यावरण पर मानव का प्रभाव कई गुना बढ़ गया है, है ना। पर्यावरण अब कितना ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो गया है क्योंकि पॉपुलेशन इतनी बढ़ गई है, जनसंख्या इतनी बढ़ गई है। Growth and the fast development in science and technology are the major factors in reducing the quality of environment and causing its degradation. यानी सबसे बड़ा कारण हो सकता है विज्ञान और प्रौद्योगिकी में वृद्धि। साइंस और टेक्नोलॉजी जैसे जैसे बढ़ी है वैसे वैसे फैक्ट्रीज लगी हैं, है ना, टावर्स लगा दिए गए हैं बड़े बड़े, ठीक है। तो उसकी वजह से भी अगर हम देखें कि तेज विकास करना जो है हमारे पर्यावरण की गुणवत्ता को धीरे-धीरे कम करता जा रहा है। और इसका एक प्रमुख कारक भी है कि हमारा जो पर्यावरण है उसका क्षरण होता जा रहा है, यानी ह्रास होता जा रहा है, वो खत्म होता जा रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ये, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया है, 38 क्वेश्चन है। तो इसमें आपसे ये अब यहाँ पर 3 नंबर के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। 38 में आपसे पूछा गया है explain the party system in India, यानी भारत में जो दल व्यवस्था है, भारत में दल व्यवस्था बताओ, उसके बारे में आपको बताना है बेसिकली, ठीक है। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं।
तो भारत में जो दल व्यवस्था है, सबसे पहले तो ये मल्टी पार्टी सिस्टम है, यानी यहाँ पर बहुदलीय प्रणाली है। अच्छा देखो, साउथ कोरिया जो है या आप नॉर्थ कोरिया या जो भी है, कोरिया में आपको पता होगा एक दलीय व्यवस्था है। एक दलीय व्यवस्था का क्या मतलब होता है कि सिर्फ वन पार्टी, सिर्फ एक पार्टी होती है और उसी को जो है जनता वोट देगी। उसमें क्या है, उसमें चुनाव करने की भी जरूरत नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ देखोगे भारत में तो कितनी सारी पार्टीज है ना, राष्ट्रीय स्तर पर भी नेशनल पार्टीज हैं। देखो जैसे नेशनल पार्टीज ये सारी हैं, भाजपा, कांग्रेस और बीएसपी, तो ये सारी पार्टीज हमारी नेशनल पार्टी है, कम्युनिस्ट पार्टी, तो ये सारी जो है वो राष्ट्रीय स्तर पर हैं, मतलब पूरे देश में हैं। और कुछ हमारी राज्य के स्तर पर भी पार्टियां हैं, ठीक है। और इसके अलावा हमारी क्षेत्रीय पार्टियां भी हैं, मतलब बहुत ज़्यादा हमारा वास्ट पार्टी सिस्टम है, बहुत सारे दल हैं हमारे पास। तो बहुदलीय व्यवस्था है, बहुदलीय प्रणाली है हमारे भारत में, सबसे पहला तो ये हो जाएगा। नेक्स्ट है dominated by several national and regional party, तो यहाँ पर कई सारी राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दलों का भी वर्चस्व है। कई बार क्या होता है कि नेशनल पार्टीज के अलावा भी राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दल जो हैं वो आते हैं निकलकर सामने। First general elections based on universal adult franchise in 1952, यानी कि उन्नीस सौ बावन में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार पर आधारित पहला आम चुनाव हुआ था। अच्छा देखो, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्या होता है? सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार या फिर यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, इसका मतलब ये है सार्वभौमिक सभी को, वयस्क, वयस्क का मतलब होता है जो जवान है, मतलब 18 साल की उम्र जब हो जाती है उन सभी इंसानों को, उन सभी जो है लोगों को वोट करने का अधिकार दिया जाता है, तो वही सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है। तो ये जो था 18 साल की उम्र के बाद सभी को वोट करने का अधिकार, उसके उसमें पहला चुनाव, आम चुनाव कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में हुआ था। India has two types of political parties, India के पास दो प्रकार के दल हैं, राजनीतिक दल हैं। पहला दल है राष्ट्रीय या नेशनल दल, ठीक है, नेशनल पार्टी, और दूसरा है रीजनल पार्टी जो कि आपका क्षेत्रीय दल है। क्षेत्रीय दल में कई सारी पार्टियां आती हैं। आम आदमी पार्टी, आम आदमी पार्टी आपको बतानी है एक राष्ट्रीय पार्टी है या फिर क्षेत्रीय रीजनल पार्टी है, ठीक है, तो ये आप कमेंट में बताएंगे, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसका देख लेते हैं। सो, आपका थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन है, identify various factors causing environmental degradation, यानी कि जो पर्यावरण ह्रास हो रहा है, जो हमने अभी ये वाला क्वेश्चन देखा, ये वाला तीन नंबर में है, तो उसके क्या-क्या फैक्टर्स हैं, मतलब किस चीज़ के कारण, किन ऐसे चीज़ों, कोई ऐसी हम चीज़ करें जिनके कारण आ, ये जो है एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, पर्यावरण ह्रास वो होता है। तो सबसे पहला है land, air and water degradation, ठीक है।
सबसे पहला कारण इसका ये है कि जो भूमि, वायु और जल का क्षरण है उसके कारण पर्यावरण का क्षरण होता है। पर्यावरण आपको पता है एनवायरनमेंट किस चीज़ से मिलकर बना है? अरे एनवायरनमेंट में हमारी भूमि आती है, ठीक है, पानी आता है, इसके अलावा हमारा जो वायु है वो आती है। अगर हम उसी को दूषित कर देंगे, पेड़ काटेंगे, ठीक है, इस तरीके से पूरे में कूड़ा कचरा फैलाएंगे और पानी को पूरा गंदा कर देंगे, या जो भूमि है, भूमि में क्या होता है, सूखा आ जाना या मृदा अपरदन हो जाना। मृदा अपरदन का मतलब क्या है कि ज़मीन जो है वो फट जाती है, वो चीज़ होना, या लकड़ियों को हम काट के जला देते हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों से हमारी जो पर्यावरण है, जो हमारा एनवायरनमेंट है, वो जो है नष्ट होने के कगार पर आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है पॉपुलेशन ग्रोथ, जनसंख्या वृद्धि। जब जनसंख्या वृद्धि होती है, जब अगर हमारी पॉपुलेशन बढ़ेगी तो उससे क्या होगा, जो हमारे रिसोर्सेज हैं, जो हमारे काम की चीज़ें हैं, ठीक है, जैसे प्रकृति है, उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा भार बढ़ता चला जाएगा। अब भार बढ़ रहा है तो उसके कारण क्या हो रहा है, प्रकृति को हम ज़्यादा से ज़्यादा उससे चीज़ें, या आप कह सकते हैं उससे हम अपने मतलब के लिए सारी चीज़ें ले रहे हैं। जैसे पेड़ और ज़्यादा काटे जाने लगे, ठीक है, आ, जो जल में प्रदूषण है वो और ज़्यादा बहने, बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा। किस चीज़ की वजह से? क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है। नेक्स्ट है अर्बनाइजेशन। अगर शहरीकरण होता है, शहरीकरण कैसे होता है, जंगलों को काट कर वहां पर घर बना दिया जाना, तो वो शहरीकरण के कारण भी बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, ठीक है, गांव शहर में तब्दील हो रहे हैं उससे भी। और अगर गांव शहर में तब्दील होते हैं तो वहां पर क्या होता है, इंडस्ट्रियलाइजेशन यानी औद्योगिकीकरण के कारण भी ये चीज़ें हो रही हैं। उद्योग पाने के लिए, उद्योग लगाने के लिए लोग क्या कर रहे हैं, नई नई इंडस्ट्रीज, नई नई फैक्ट्रीज लगा रहे हैं और उनसे जो धुआं निकल रहा है, उनसे जो वेस्ट निकल रहा है, उससे हमारा जो पर्यावरण है वो बहुत ज़्यादा खराब होता चला जा रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसी में है explain the objective of India's national environment policy. अब देखो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन से ही रिलेटेड इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि जो हमारी राष्ट्रीय पर्यावरण को बचाने के लिए जो नीति बनाई गई है भारत में, उसका एक उद्देश्य आपको बताना है बेसिकली। तो ये देखो, जो एनवायरमेंट पॉलिसी है यानी पर, राष्ट्रीय पर्यावरण की जो नीति है, उसका क्या उद्देश्य है। पहला है conserve and develop safe, healthy, productive and aesthetically satisfying environment, यानी कि सुरक्षित, स्वस्थ और उत्पादक और सौंदर्यपूर्ण रूप से हम संरक्षण कर सकें और वातावरण को का विकास कर सकें, संतोषजनक वातावरण जिसमें कि हम सभी खुश हों, ठीक है, सेटिस्फाई हों उससे, ऐसा वातावरण जो है देना, उसको बचाना बेसिकली।
फिर उसके बाद upgrade, develop and manage rural and urban settlement to enhance the quality of life, यानी कि ग्रामीण और शहरी बस्तियों को बेहतर बनाने के लिए उनका उन्नयन, विकास और प्रबंधन करना ताकि जीवन की गुणवत्ता सही बन सके। यानी कि हम शहर, शहरीकरण में तो आए, लेकिन शहर जो हैं उनको बसाने के चक्कर में हम जो अपने गांव हैं, अपने जो पेड़ पौधे हैं उनको ना काटें। तो इस तरीके से बैलेंस बना के चलना भी इस पॉलिसी में आता है, ठीक है। Plan development on sound ecological principles with environmental impact assessment and incorporating appropriate environmental safeguards. इसका मतलब ये है कि ऐसे सिद्धांत हमें लागू करना चाहिए। इस पॉलिसी का एक और मकसद है कि ऐसे सिद्धांत लागू करना जिसमें विकास की योजना तो बनाई जाए लेकिन जो पर्यावरण है उसको खराब ना किया जाए, यानी उसका उचित समावेशन हो और सारे पर्यावरण के जितने भी सुरक्षा उपाय हैं उनको भी अपनाया जाए, ठीक है। इकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स ऐसे सिद्धांतों को बनाना कि इन्वायरमेंटल डेवलपमेंट हो लेकिन उसके साथ-साथ हम इन्वायरमेंट को सेफगार्ड कर सकें, पर पर्यावरण को बचा सके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है 40 question, discuss the role of non alignment movement in India's foreign policy. 3 number का है। तो जो भारत की आ, विदेशी नीति है या जो विदेश नीति है उसमें नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का क्या महत्व है, उसका क्या मतलब है। गुट निरपेक्षता मतलब हम किसी भी गुट का, किसी भी आ, आप कह सकते हैं किसी भी आ, ग्रुप का हम साथ नहीं देंगे, वो होता है नॉन अलाइनमेंट, ठीक है। आ, तो उसका उद्देश्य क्या है? Non alignment aimed to maintain national independence in foreign affairs by not joining any military alliance formed by the USA and Soviet Union in the aftermath of the Second World War. तो गुट निरपेक्षता का उद्देश्य ये है विदेशी मामलों में अगर हम देखें तो राष्ट्रीय स्वतंत्रता को बनाए रखना था। मतलब जो हमारा इंडिया है उसकी स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए हमने ये डिसाइड किया था कि जो यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ ने आर्मी बनाई है, सैन्य गठबंधन किया है, इन दोनों ने यूएसए और सोवियत यूनियन ने अपनी जो है सेनाओं को गठबंधन किया था, सेनाओं को मिलाया था, तो उसको ज्वाइन ना करना, उसमें हम शामिल नहीं हुए थे, ठीक है। ये क्यों हुआ था? जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई थी, जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, उसके बाद यूएसए और सोवियत यूनियन ने अपनी जो सेनाएं हैं उनका अलायंस किया, उनको उनका गठबंधन किया था, ठीक है। तो इसमें हम शामिल नहीं हुए थे, तो ये गुट निरपेक्षता का पहला वो था। नेक्स्ट है, it was a dynamic concept which meant not committing to any military bloc but taking an independent stand on international issues according to the merits of each case. यानी कि ये एक गतिशील अवधारणा थी जिसका मतलब ये है कि हम किसी भी सैन्य गुट के प्रति प्रतिबद्ध नहीं होंगे, बल्कि हम अपने अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों को उठाने के लिए खुद स्वतंत्र रुख अपनाएंगे और अपनी मामले की जो भी खूबियां हैं वो बताएंगे।
तो इंडिया ने ये डिसाइड किया कि हम कोई भी किसी भी गुट में हम नहीं मिलेंगे या किसी भी आर्मी को हम ज्वाइन नहीं करेंगे, हम अपनी इंडिपेंडेंट होकर, स्वतंत्र होकर अपनी जो खुद की आर्मी है उसके बलबूते पे अपने मुद्दों को इंटरनेशनल लेवल पर लेकर जाएंगे। India hosted the seventh NAM summit at New Delhi in 1983 with a hope that NAM uh, take up the course of development, cause of development and disarmament. इसका मतलब ये है कि भारत ने एक आशा के साथ, मतलब इन भारत में एक आशा थी जिसके साथ उन्होंने सातवें एनएएम शिखर सम्मेलन की जो है को मतलब एक तरह से मेजबानी की, मतलब उसको दिल्ली में, नई दिल्ली में उन्नीस सौ तिरासी में एनएएम शिखर सम्मेलन को आयोजित किया। और इसका सिर्फ एक उद्देश्य था गुट निरपेक्ष आंदोलन विकास करना और निरशस्त्रीकरण, मतलब किसी के पास भी हथियार जो है इलीगल तरीके से ना रखे जाएं या जो परमाणु हथियार हैं जो हर एक देशों के पास थे तो वो हथियार जो है उसका मुद्दा उठाया जाए कि सभी के पास इस तरीके से परमाणु हथियार है और कोई भी किसी समय पर भी किसी भी उसमें हमला कर सकता है। ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। Next question 41, analyse three rights of Supreme Court which makes it protector of fundamental rights. तो हमने ऊपर जो पढ़ा था ना उसी का एक ब्रीफ रूप है ये। तीन नंबर का क्वेश्चन है। अब यहाँ पर हमें तीन अधिकार बताने हैं, तीन ऐसे सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार बताने हैं जो कि इसको हमारे मौलिक अधिकारों का संरक्षक बनाता है। मतलब ऐसे कौन से अधिकार हैं जो हमें हमारे मौलिक अधिकारों का संरक्षक सर्वोच्च न्यायालय को बनाता है। तो इसका आंसर देखो ये रहा। पहले हम इंग्लिश में देखेंगे फिर हिंदी में देख लेंगे। तो पहला जो है इनके जो है इन्होंने रिट्स निकाले हुए हैं, सुप्रीम कोर्ट ने रिट्स निकाले हुए हैं। तो रिट्स का क्या नाम है? पहला है हैबियस कॉर्पस, ठीक है, फिर है मैंडेमस, नेक्स्ट है को वारंटो। तो हैबियस कॉर्पस में क्या होता है पहले तो आप ये समझो, ठीक है। हैबियस कॉर्पस का क्या मतलब है, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। हाँ देखो, हैबियस कॉर्पस का मतलब है ये एक रिट है, ठीक है, एससी के द्वारा। अगर हम इंग्लिश में देखें ना, इंग्लिश हिंदी में, हिंदी में इसका मतलब होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण, अगर किसी को बंदी बनाया जा रहा है तो उसका प्रत्यक्षीकरण करना एससी के हाथ में है। यानी मध्यकालीन लैटिन से लिट का मतलब होता है आ, बंदी प्रत्यक्षीकरण या है, हेबियस कॉर्पस का मतलब ये है कि आपके पास शरीर है, आपके पास शरीर है, to have the body. It is used to secure a person who has been detained unlawfully और इलीगली। ये क्यों बनाया गया है? ये अधिकार एससी को इसीलिए दिया गया है कि किसी भी इंसान को अनलॉफुली यानी कि कानून के उसमें, कानून के अंतर्गत अगर आ, अपनी हिरासत में पुलिस ना ले या फिर इलीगली उसको आ, गैर कानूनी तरीके से उसको अपनी हिरासत में ले ले, तो इस इंसान को बचाने का काम एससी करती है। कैसे करती है? जैसे देखो ये जज है, ठीक है, एससी का जज है यानी सुप्रीम कोर्ट का जज है, और यहाँ पर जो जिस बंदे को, जिस भी इंसान को जो है पुलिस के द्वारा या किसी भी और पावर के द्वारा अपने अंडर ले लिया गया है, हिरासत में ले लिया गया है, तो उसका वकील यहाँ पर हर्बियस हैबियस कॉर्पस के रिट को जो है सामने ला सकता है। और एससी के, एससी से क्या कह सकता है? Your honour, my client has been detained illegally, I am here to ask for his body back. यानी कि कि मेरे जो, मतलब आप, मेरा जो क्लाइंट है, ये जो है ये कोर्ट में आकर ये कह सकता है कि देखो मेरा जो क्लाइंट है उसको डिटेन कर लिया गया है, उसको इलीगली अपनी हिरासत में ले लिया गया है और मैं चाहता हूँ उसकी उसकी बॉडी मुझे बैक कर दी जाए, यानी कि मुझे वो सही सलामत लौटा दिया जाए। तो एससी के पास ये अधिकार है कि वो जो है आ, मतलब जिसने भी उसे हिरासत में लिया है, जैसे फॉर एग्जांपल पुलिस ने, तो फिर उससे वो कहेगी कि तुम इसकी जो बॉडी है उनको सही तरीके से सही ढंग से वापस भेज दो, ठीक है, क्योंकि ये वो पहले वो देखती है इलीगली है भी या नहीं, अगर लीगली तरीके से सारा काम हुआ है तो फिर वापस नहीं की जाती। तो देखो writ of habeas corpus can be issued against both, मतलब किस किस के अगेंस्ट हो सकता है ये, पब्लिक अथॉरिटीज या फिर प्राइवेट इंडिविजुअल्स, ठीक है। मतलब कोई ऐसी प्राइवेट कंपनी है जिसने अपनी आ, मतलब किसी भी इंसान को इस तरीके से हिरासत में लिया तो उसके अंडर, उसके खिलाफ भी, और पब्लिक अथॉरिटी जैसे कि कोई भी आ, जो भी हमारे एससी से नीचे जितने भी हमारे कानून के रखवाले होते हैं उनके अंडर भी, ठीक है। सो आपको ये समझ आ गया। अब HINDI में एक बार देख लेते हैं। कानून का ये एक सहारा है, रिट का मतलब बेसिकली सहारा होता है, ठीक है। तो ये एससी को क्या दिया जाता है कि बंदी प्रत्यक्षीकरण हो, मतलब जिस भी इंसान को बंदी बनाया जा रहा है उसका प्रत्यक्षीकरण होना चाहिए, प्रत्यक्ष रूप से बताना चाहिए पुलिस को भी या कोई भी अथॉरिटी है तो उसको बताना पड़ेगा एससी को कि ये देखो हमने इसको सही तरीके से अपने अंडर लिया है, कोई इलीगल काम इसने किया तो हमने वैसे लिया, और अगर ऐसा उसने नहीं किया है, पुलिस अगर गलत तरीके से अपने अंडर अपने उस इंसान को बंदी बनाती है, तो एससी क्या एक मैंने आपको बताया कि उसके पास ये है कि वो जो है गैर कानूनी हिरासत या फिर कारावास की घटनाओं में अदालत को एक रिपोर्ट दी जा सकती है जिसमें कि हम अनुरोध कर सकते हैं कि अदालत व्यक्ति के संरक्षक को आदेश दे कि उसकी बॉडी को वापस भेज दिया जाए।
ठीक है, नेक्स्ट हमारा इसमें आता है मैंडेमस। मैंडेमस को HINDI में कहते हैं परम आदेश, परमादेश बेसिकली। तो परमादेश क्या कहता है, पहले इंग्लिश में पढ़ लेते हैं। मैंडेमस का मतलब देखो ये रहा। तो मैंडेमस इंग्लिश में बेसिकली इसका ये मतलब है, मैंडेमस मीन्स वी कमांड, यानी कि हम कमांड करते हैं। अब ये किस किस के बीच में होता है, ये जज, जज और जो एग्रीविएटेड, एग्रीव्ड इंडिविजुअल है उसके और पब्लिक अथॉरिटी के बीच में होता है। ठीक है, देखो मैंडेमस में क्या होता है, मैंडेमस मीन्स का मीन्स है वी कमांड, मतलब हम कमांड करते हैं। It is an order from a superior court to inferior court, यानी कि जैसे कि जो सुप्रीम कोर्ट है, ठीक है, जो सर्वोच्च न्यायालय है, उससे जो छोटी छोटी कोर्ट है या फिर कोई भी पब्लिक अथॉरिटी है, ये उनके बीच में होता है। ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर कोई भी आकर सुप्रीम कोर्ट में अपनी अर्जी लगाता है कि देखो your honour, police is not taking my complaint, यानी कि पुलिस जो है वो मेरी कंप्लेंट नहीं ले रही है, मेरी कंप्लेंट दर्ज नहीं कर रही है। ग्रीव्ड इंडिविजुअल का मतलब है जो दुखी है, जो एक इंसान दुखी है वो एससी के पास आकर अपनी जो है अरदास लगाता है। फिर जज जो है एससी का क्या करेगा, we order you to take his complaint. अब वो सीधा ऑर्डर करेगा किसके ऊपर, पब्लिक अथॉरिटी, मतलब जो पुलिस है उसके पास ऑर्डर कर सकता है कि देखो इसकी जो आ, मतलब आ, जो भी डिमांड है वो तुम्हें फुलफिल करनी पड़ेगी। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या कहेगा, श्योर। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, जो हमने पीछे हमने देखा हैबियस कॉर्पस में क्या था, इसमें जो है, इसमें यहाँ पर होता है कि जो बॉडी है वो हमारे पास गिरवी है। ऐसी कहती है कि तुम्हारी जो बॉडी है हमारे पास गिरवी है, इसका मतलब ये है कि अगर तुम्हारे साथ कुछ भी गलत होता है या कुछ भी पुलिस करती है तो हम उससे जवाबदेही ले सकते हैं। तो ऐसे यहाँ पर मैंडेमस में होता है कि परम आदेश दिया जाता है। परम आदेश का मतलब इसका आदेश, जो सुप्रीम कोर्ट का जज है उसका आदेश सबसे ऊपर माना जाएगा कि पुलिस को उसका आदेश मानना ही पड़ेगा। अब इसमें नोट दिया हुआ है कि writ of mandamus can not be granted against private individual और ऑर्गेनाइजेशन। ये जो मैंडेमस का जो रिट है ना, ये किसी भी प्राइवेट इंडिविजुअल पे फॉलो नहीं होता है। मतलब प्राइवेट अगर कोई कंपनी है या प्राइवेट कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, वो ये चीज़ नहीं मानती, एससी का फिर उसके ऊपर आदेश नहीं चलेगा। ठीक है, और इसमें एक लास्ट हमारा आता है क्वो वारंटो का। क्वो वारंटो का मतलब होता है बाय व्हाट अथॉरिटी, यानी कोई ऐसा इंसान है जो पब्लिक ऑफिस में किसी भी अथॉरिटी पे, किसी भी मतलब उसके पास कोई, आप कह सकते हैं कोई उसके पास आ, कोई ऑर्डर नहीं है और वो उस पद पे बैठा हुआ है, तो जज के पास, उसके पास ये एक अधिकार है कि वो उससे पूछ सकता है, क्वो वारंटो रिट है उसके पास कि तुम किस अथॉरिटी से इस ऑफिस को संभाल रहे हो, मतलब कौन सा ऐसा अधिकार है जिसकी वजह से तुम यहाँ बैठे हुए हो, वो उससे पूछ सकती है उस ऑफिस पे जाकर, ठीक है। It is a writ issued with a view to restraining a person from acting in a public office to which he or she is not entitled. यानी कि गवर्नमेंट का ऐसा ऑफिस जिसमें कि उसको बैठा दिया गया है लेकिन वो उसका अधिकारी नहीं है, मतलब उसके पास अधिकार नहीं है, तो जो सुप्रीम कोर्ट है वो सीधा उससे पूछ सकते हैं कि तुम किस अथॉरिटी से, बाय what authority, किस अधिकार से तुम यहाँ पर इस ऑफिस को संभाल रहे हो। The writ requires the concerned person to explain to the court. अब इस रिट में हमें ये बताया जाता है कि जो कंसर्न पर्सन है जिसके ऊपर ये ब्लेम किया गया है, तो उसको सारी चीज़ें कोर्ट को फिर समझानी पड़ेगी कि किस अथॉरिटी से, किस अधिकार से वो ऑफिस संभाल रहा है, ठीक है। तो ये था आपका पूरा। पहले हमने बंदी प्रत्यक्षीकरण देख लिया। परम आदेश में मैंने आपको बताया कि परम आदेश जो रिट है उसमें उच्च न्यायालय अपने नीचे वाले न्यायालयों से या फिर सरकारी जो ऑफिसेज वगैरह हैं, सरकारी जो ऑर्गेनाइजेशन है या कोई भी अधिकारी है, उसके खिलाफ पूर्ण आचरण या चूक को ठीक करने के लिए जारी किया गया है, जो जिम्मेदारी के स्तर के अनुसार कार्य करने के लिए हकदार है। जैसे हमने वो एग्जाम्पल लिया था कि पुलिस जो है अगर कंप्लेन ना ले तो हम सीधा जाकर एससी में कह, कह सकते हैं, सर्वोच्च न्यायालय में जाकर कि देखो ये हमारी कंप्लेन नहीं ले रहे हैं, तो एससी जो है वो सीधा फिर पुलिस से बात करेगी, अथॉरिटी से बात करेगी और फिर वहां पर कहा जाएगा कि तुम इसकी कंप्लेन क्यों नहीं ले रहे हो, और उस चूक को फिर वो ठीक करने के लिए उनको आदेश देते हैं। परम आदेश यानी सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे पहला आदेश। नेक्स्ट है को वारंटो। को वारंटो को HINDI में कहते हैं अधिकार प्रच्छा, जो हमने हमने अभी अभी पढ़ा। इसका मतलब ये है कि आपका क्या अधिकार है, क्या प्राधिकार है, किस मतलब आ, किस रूप से आप किसी भी सार्वजनिक पद या फिर पब्लिक डेजिग्नेशन पर बैठे हुए हो, किसी भी पब्लिक पद पर बैठा हुआ कोई व्यक्ति है तो उसके विरुद्ध ये जारी किया जाता है कि कौन सा अधिकार है अगर वह अवैधानिक रूप से है। अवैधानिक मतलब मान लीजिए कोई आईएएस है, ठीक है, मतलब वो आईएएस है नहीं लेकिन वो आईएएस के पद पे बैठा है, उसके पास कोई अधिकार नहीं है, उसने कोई पेपर नहीं दिया, उसने कुछ भी क्लियर नहीं किया, लेकिन वो आईएएस के पद पे बैठा है, तो हम ये अगर कंप्लेन करें कि ये आईएएस जो है फेक है, तो हम जाकर सीधा एससी में या सुप्रीम कोर्ट में कंप्लेन कर सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट का काम फिर वो रिट जारी करेगी उस आईएएस के खिलाफ कि तुम कौन से अधिकार से इस पद पर बैठे हुए हो और इस ऑफिस को संभाल रहे हो। उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गया होगा पूरा, ये मैंने काफी अच्छे से आपको समझा दिया है। अब इसी में सेकंड दिया हुआ है डिस्क्राइब द टर्म और कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड। अब आपको समझाना है कि एक कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड का क्या मतलब है, इस टर्म का क्या मतलब होता है। तो देखो यहाँ पर the Supreme Court is a court of record. जो एससी है, सुप्रीम कोर्ट है, वो रिकॉर्ड का कोर्ट है।
It has two implications, यानी कि उसके पास दो, अ, निहितार्थ हैं, मतलब इसके पास कुछ दो इन-, अ, इम्प्लीकेशंस हैं। पहली, all its decision and judgments are cited as precedents in all courts of the country, यानी इसके सभी फैसले और फैसले जितने भी ये ले, ठीक है, जितने भी जजमेंट्स अगर ये कर रही है तो वो सभी अदालतों में मिसाल के तौर पर उद्धृत किए जाते हैं। तो ऐसी जो भी फैसला लेती है तो वो जितनी भी न्यायालय हैं हमारे भारत में, वहां पर उन न्यायालय को सबसे पहले तो माना भी जाता है और उन्हीं न्यायालय को सभी न्यायालयों में, आ, जो है मिसाल के तौर पर उन मामलों को बताया जाता है, ठीक है। They have the force of law and are binding on all lower courts and indeed the high courts. इनके पास, उनके पास कानून की शक्ति है और वे सभी निचली अदालतों और वास्तव में उच्च न्यायालयों पर बाध्यकारी हैं। मतलब इनके पास, सुप्रीम कोर्ट के पास इतनी शक्ति है कि वो जो निचली अदालतें हैं उनके ऊपर भी वो बंधन लगा सकती है और उच्च न्यायालय, यहाँ तक कि हाई कोर्ट जो होते हैं उनके ऊपर भी, उनसे भी जवाबदेही वो मांग सकती है, ठीक है। As a court of record, the Supreme Court can even send a person to jail who may have committed contempt of the court. मतलब आ, इसके अभिलेख न्यायालय के रूप में, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड के रूप में सर्वोच्च न्यायालय जो है वो ऐसे व्यक्ति को जेल भी भेज सकती है जिसने कि न्यायालय की अवमानना की हो। मतलब किसी ऐसे इंसान ने, कोई ऐसा इंसान है जिसने सुप्रीम कोर्ट या किसी भी कोर्ट के फैसले को नहीं माना और उसको जो है अवमानित किया है, मानने से इनकार किया है, तो सुप्रीम कोर्ट के पास ये एक अधिकार है कि वो उस व्यक्ति को तुरंत जेल भी पहुंचा सकती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 42। आ, बहुत लंबी लेंदी वीडियो बन रही है बट आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। सो, इसमें भी ये भी 3 नंबर का है। 42 question, identify the basic principles of India's foreign policy, यानी कि जो भारत की, जो भारत की विदेश नीति है, भारत की जो विदेश नीति है उसके दो प्रिंसिपल, उसके दो प्रिंसिपल आपको बताने हैं इसमें। तो दो प्रिंसिपल्स क्या हैं इसके? Preservation of national interest, achievement of world peace, disarmament, independence for, uh, Afro Asian nations, यानी कि राष्ट्र हित का संरक्षण करना, जो हमारा पूरा राष्ट्र है, पूरा देश है, उसके हित को बचाना, ये इसका काम है। विश्व शांति की उपलब्धि, यानी पूरे देश में, पूरे वर्ल्ड में शांति बनी रहे, ठीक है। निरशस्त्रीकरण, यानी किसी के पास भी परमाणु हथियार जैसे, आ, ना हो, ठीक है। अफ्रीकी एशियाई राष्ट्रों के लिए स्वतंत्रता, ठीक है। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं इसके, आ, कि पंचशील और नॉन अलाइनमेंट, यानी कि महत्वपूर्ण इसके सिद्धांत है, अर्थात पंचशील और गैर, गैर संरेखण, संरेखण। तो अभी हमने नॉन अलाइनमेंट पढ़ा था कि किसी भी हम आर्मी से अलाइन नहीं करेंगे, जो हमारी हमने देखा था यूएन और, आ, जो सॉरी सोवियत संघ और आ, हमारी जो यूएसए है उन्होंने बताई बनाई थी आर्मी, तो उसमें हम नहीं ज्वाइन करेंगे। Anti colonialism and anti imperialism, anti racism and strengthening the UN. तो इसने बोला है, मतलब जो हमारी राष्ट्र विदेशी नीति है ये कहती है उपनिवेशवाद विरोध, ठीक है। उपनिवेशवाद विरोध का मतलब ये है, उपनिवेशवाद क्या होता है, जो जो बाहर से हमारे ऊपर राज करने के लिए ब्रिटिशर्स आए, जो अंग्रेज आए, उन्होंने हमारे ऊपर उपनिवेशवाद किया था। इसका मतलब ये है हमारा जो व्यापार था उसको छीनकर अपने तरीके से उसको चलाना, तो उसके खिलाफ हमारी जो ये नीति है ये कहती है कि कोई भी किसी के ऊपर भी इसी तरीके से अधिकार नहीं जमा सकता। साम्राज्यवाद विरोध करती है, ठीक है, कोई भी किसी भी साम्राज्य को अपने नहीं इस तरीके से खड़ा कर सकता दूसरे के देश में जाकर। नस्लवाद विरोध करती है, कोई भी नस्ल के आधार पर या कलर के आधार पर किसी से भेदभाव नहीं कर सकता है, और संयुक्त राष्ट्र को मजबूत करने का काम भी ये करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 43, इसमें और में दिया हुआ है identify the three hindrances in the formation of a sound public opinion. तो तीन नंबर का क्वेश्चन है, साउंड पब्लिक ओपिनियन का क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब ये है कि कोई भी देश में अगर कोई भी इंसान है, ठीक है, कोई भी लोग इंसान है, वो अगर सरकार के बारे में कुछ भी अपना आ, आप कह सकते हैं विचार रखना चाहता है, तो उसके पास इतना होना चाहिए, उसके पास अधिकार कि वो अपने विचार खुलेआम रख सके। तो इसमें क्या-क्या दिक्कतें, क्या-क्या परेशानियां आती हैं वो आपको बताना है। अगर विचार रखवाए भी जाते हैं सरकार के खिलाफ तो भी उसमें क्या दिक्कतें आती हैं, क्या परेशानियां आती हैं जो लोगों को सहन करनी पड़ती हैं। तो पहली है indifferent attitude. Generally people like to keep themselves away from political activity. सबसे पहला कारण कि लोग साउंड साउंड पीपल एडवाइस नहीं दे पाते हैं, अच्छी एडवाइस नहीं दे पाते हैं सरकार के बारे में, कि इनका उदासीन रवैया होता है, मतलब अच्छा रवैया नहीं होता, क्योंकि लोग जो हैं वो खुद को राजनीतिक गतिविधियों से दूर रखना चाहते हैं, वो पसंद ही नहीं करते कि वो राजनीतिक गतिविधियों में बोलें, ठीक है। आपने भी देखा होगा ना, अरे हमें क्या करना है, सारी बातें बोल देंगे और उसके बाद बोलेंगे अरे हमें क्या करना है, हमें थोड़े ना राजनीति में जाना है। नेक्स्ट है इलिटरेसी, यानी कि निरक्षरता। लोग पढ़े लिखे नहीं है, कम पढ़े लिखे हैं। Illiterate people have a limited knowledge and they do not understand the political problems. तो निरक्षर लोगों के पास सीमित ज्ञान होता है। अनपढ़ जो लोग होते हैं या बहुत कम पढ़े लिखे जो लोग होते हैं उनके पास ज्ञान की कमी होती है और इसीलिए वो राजनीतिक समस्याओं को समझने में भी सक्षम नहीं हो पाते हैं। इसीलिए वो अपने ओपिनियन या अपने विचार जो हैं सरकार के बारे में कई बार अच्छे तरीके से नहीं रख पाते। नेक्स्ट है poverty. The poor are always isolated from politics, यानी गरीबी जो है, गरीबों को हमेशा राजनीति से अलग रखा जाता है।
They do not find time to devote their attention to public affairs. उनके पास तो उतना समय ही नहीं है। जो गरीब है, गरीब इंसान अपना पेट पालने के बारे में सोचे या जो राजनीतिक मामले हैं उनके बारे में अपने विचार रखे, तो उनके पास इतना समय ही नहीं है कि वो सार्वजनिक मामलों पर अपना ध्यान केंद्रित कर सके, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट है describe any three significance and role of public opinion. तीन नंबर का ये क्वेश्चन है कि तीन आपको सिग्निफिकेंस बताना है और पब्लिक ओपिनियन जो सार्वजनिक विचार होते हैं लोगों के, सार्वजनिक पब्लिक विचार होते हैं, उसके क्या क्या ज़रूरत है उसकी, ठीक है, और उसका क्या रोल होता है, क्या उसका उद्देश्य होता है। तो इसका आंसर देखो, गाइड टू द गवर्नमेंट. सबसे पहला इसका रोल होता है कि ये सरकार के लिए मार्गदर्शक होता है। मतलब अगर जैसे देखिए बीजेपी सरकार चल रही है, अगर इसके खिलाफ अगर कोई भी इंसान ना बोले तो क्या ये अपनी मनमानी नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। तो इसीलिए अगर हम अपने विचार नहीं रखेगी पब्लिक तो उससे क्या होगा, जो बीजेपी है या फिर जो भी गवर्नमेंट वर्क कर रही है उस समय पे, उसको गाइडेंस ही नहीं मिल पाएगी और वो अपने हिसाब से कुछ भी करेंगे। तो public opinion act as the guide to the government in respect of policy formation, यानी जनता की राय जो होती है वो सरकार के लिए मार्गदर्शक के रूप में कार्य करती है। कैसे? वो नीति निर्माण के संबंध में सरकार को जागृत करती है, जैसे कि किस तरीके की नीतियां बनानी चाहिए। अभी आपको पता है अलग-अलग योजनाएं हैं। अब ये योजना कैसे बनती है? ये योजना तभी बनती है ना जब सरकार को ये बताया जाता है कि हमारे पास ये ये दिक्कतें हैं, और उन दिक्कतों को फिर सरकार योजनाओं के माध्यम से जो है ठीक करने की कोशिश करती है। अब देखो राहुल गांधी किस क्यों घूम रहा है इधर उधर। राहुल गांधी जो है वो अपनी जो पूरी जो आप कहते हैं यात्रा चला रहा है, वो क्यों चला रहा है? ताकि वो लोगों के बातों को सुन सके, उनके ओपिनियनों को जान सके, मतलब क्या विचार रखते हैं लोग जनता से, आ, मतलब जनता क्या विचार रखती है सरकार के प्रति, कैसी सरकार उनको चाहिए। तो उसी हिसाब से तो फिर राहुल गांधी इलेक्शन में आने के लिए, इलेक्शन जीतने के लिए वो अपनी नई नई नीतियाँ बता सकता है कि देखो मैं सबको आ, मैं आ, मैं अगर जीतता हूँ तो मैं सबको इस तरीके से रोजगार दूंगा। तो ये सारी चीज़ होती है। Government functions in general on the basis of mandate received in election and tries to win over the masses to fulfill the promises made during elections. देखो सरकार कार्य करती है कैसे, मैंने जैसे अभी एग्जाम्पल दिया, तो वो चुनाव में जानती है कि मतलब आम जनता जो है वो चुनाव के दौरान कौन कौन से वादे चाहती है और उन वादों को फिर वो पूरा करती है, जनता का दिल जीतने की कोशिश करती है और जीतने के बाद फिर जो चुनाव जो चुनाव में वादे किए थे उनको पूरा करने की कोशिश करती है। हालांकि कोई करता नहीं है, कोई सरकार ऐसा कुछ करती नहीं कि हमने वादे किए हैं और हमने ये पूरे किए हैं, ठीक है।
वो तो सबकी अपनी राय है। नेक्स्ट है हेल्पिंग इन लॉ मेकिंग। अगर जनता अपनी राय नहीं देगी तो कानून बनाने में भी सरकार को मदद नहीं मिलेगी, तो कानून बनाने में मदद भी करती है हम जनता की राय। Government is always under pressure of public opinion and takes note of the same in formulating laws for the common good. यानी कि सरकार पर हमेशा दबाव रहता है जनता की राय और कानून बनाने पर उस पर ध्यान देना, मतलब आम, आम जो लोग हैं, जो आम लोगों के लिए अच्छी चीज़ है या उनका अच्छा, उनका भला किस तरीके से कराया जा सके, कैसे कानून उनके लिए सही रहेंगे, तो ये चीज़ हमें सॉरी सरकार को कैसे पता चलती है, जब हम उन्हें अपनी राय देते हैं कि हमें, हमें ये ये चीज़ें चाहिए, ऐसे ऐसे कानून चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल रेप वगैरह होते हैं, तो उसको लेकर अगर जनता राय नहीं देगी तो कानून नहीं बनेंगे कि जो ऐसा काम करेगा उसको इस तरीके से सजा दी जाएगी, तो ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट है act as a watch dog, यानी कि एक प्रहरी के रूप में कार्य करता है। प्रहरी का मतलब क्या होता है कि वॉच डॉग, ध्यान रखना कि देखो अगर हम अपने ओपिनियन नहीं देंगे तो जनता को ये, जनता अगर ओपिनियन नहीं देगी तो सरकार को लगेगा अरे, अरे जनता को ही कुछ नहीं पड़ी तो हमें क्या करना है, हम भी अपनी मनमानी करेंगे, ठीक है। तो ये वॉच डॉग का मतलब ये है कि इस तरीके से हम अपनी नज़रें तुम पे ताड़े हुए हैं, अगर तुम कुछ भी गलत करोगे तो हम अपने विचार इस तरीके से रख सकते हैं। Public opinion act as a watch dog, it controls and checks the government from becoming irresponsible. यानी जनता की राय एक प्रहरी के रूप में काम करती है, यह सरकार को गैर जिम्मेदार बनने से नियंत्रित और आ, जो है जांचती है, मतलब गैर जिम्मेदार ना बन जाए सरकार, सरकार को कोई फिर फर्क ही ना पड़े, ऐसा ना हो। While criticizing the wrong policies of the government, public opinion also always keeps the government alert. यानी सरकार की अगर कोई गलत नीति है उसकी अगर हम जनता आलोचना नहीं करेंगे, ठीक है, अगर हम उसकी जनता आलोचना करते हैं कि ये नीति हमारे लिए ठीक नहीं है, तो वो क्या है, वो सरकार को हमेशा सतर्क रखती है, तो वो फिर आगे जो है इस तरीके की नीति नहीं लाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है protects the right and liberties, यानी अधिकारों और स्वतंत्रता की रक्षा करती है, करता है ये public opinion. Public opinion act as the protector of rights and liberties of citizens. In a democratic country people have the right to criticise और support the government in their own way. यानी जनता की राय जो है वो नागरिकों के जो अधिकार हैं और स्वतंत्रता के रक्षक के रूप में कार्य करती है। एक लोकतांत्रिक देश में लोगों को अपने तरीके से सरकार की आलोचना या समर्थन करने का अधिकार है। लोकतांत्रिक देश क्या होता है? लोकतांत्रिक देश का मतलब होता है जो भी कानून बनाए जाए वो लोगों के लिए, लोगों के द्वारा और लोगों से ही बनवाए जाए, ठीक है। मतलब हमारे में से ही निकलकर वो मंत्री वगैरह बनते हैं, हमारे लिए ही सारे कानून बनाए जाते हैं और हम ही उन कानूनों को फॉलो करते हैं। तो ये हमारा लोकतंत्र देश है और ऐसे लोकतंत्र देश में अधिकारों और स्वतंत्रता की रक्षा तभी हो सकती है जब हम अपने ओपिनियन खुलकर रखें।
अब देखो पांच नंबर का क्वेश्चन है 44, इसमें आपसे बोला है गांधी का जो कॉन्सेप्ट है इकोनॉमिक डिसेंट्रलाइजेशन, उसको आपको समझाना है, ठीक है। तो देखो इकोनॉमिक डिसेंट्रलाइजेशन या आर्थिक शक्तियों के हस्तांतरण का तर्क गांधी जी ने दिया था, तो इसके बारे में आपको बताना है। तो देखो जो डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है कि जितनी भी पावर्स है ना, इकोनॉमिक पावर या जो भी हमारे पास शक्तियां हैं, उनको डिसेंट्रलाइज करना। डिसेंट्रलाइज करना मतलब बांटना, ठीक है। सारी शक्ति अगर हम एक ही इंसान को दे देंगे गवर्नमेंट में, तो क्या वो शक्ति का गलत इस्तेमाल नहीं करेगा? तो इसीलिए गांधी जी ने कहा था कि हम सभी शक्तियां जो हैं अलग-अलग लेवल पर सभी लोगों के बीच में बांटें, ठीक है। जैसे मंत्री के पास अलग शक्तियां हों, ठीक है, अलग-अलग मिनिस्ट्रीज में जितने भी डिपार्टमेंट हैं उनमें अलग शक्तियां हों, तो ये चीज़ है इसमें। Gandhi argued for the devolution of economic powers. Gandhi ji ने कहा कि जो आर्थिक शक्तियां हैं उनके हस्तांतरण का तर्क इन्होंने दिया, मतलब उनको बांटा जाए, जो आर्थिक शक्तियां, जो फाइनेंस हमारे पास शक्तियां पैसे से जुड़ी। ही advocated following steps to decentralise economic power. उन्होंने वकालत की आर्थिक स्थिति के शक्ति के विकेंद्रीकरण के लिए कई कदम बताए। कौन से कदम है? सेल्फ, सबसे पहला सेल्फ रिलायंट विलेज इकोनॉमी। अब देखो यहाँ पर तो मैं पॉइंट्स में ये बता रही हूँ, आपको क्या करना है, जो मैं चीजें इसके अंदर बता रही हूँ ना कि ये क्या है, तो वो आपको पेपर में लिख के आनी है। पांच नंबर में इतना नहीं लिखोगे, बहुत मतलब आपको मतलब लिखना तो टू द पॉइंट है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल एक लाइन में करके छोड़ दो, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना। सेल्फ रिलायंट विलेज इकोनॉमी यानी आत्मनिर्भर ग्राम अर्थव्यवस्था हो, मतलब जो इकोनॉमी हो ना हमारे देश की, गांव की, हमारे देश के जितने भी गांव हैं उनकी इकोनॉमी आत्मनिर्भर हो, मतलब वहां पर किस तरीके से पैसा आता है, कैसे जाता है, वो सारा वो खुद हैंडल करे, ठीक है। नेक्स्ट है promotion of village and small cottage industry. ग्रामीण और लघु कुटीर उद्योग को बढ़ावा देने से भी, मतलब जो छोटे-छोटे उद्योग है, जैसे महिलाएं जो हैं मशीन का काम सीखती हैं, सिलाई वगैरह करने का, या जो गांव में छोटी-छोटी इंडस्ट्रीज लगा दी जाती हैं, उसको बढ़ावा देने से भी जो हमारी इकोनॉमिक शक्तियां हैं, जो हमारे इकोनॉमिक जो पावर्स हैं वो बढ़ बढ़ेंगी और हमारा और भी ज़्यादा डेवलपमेंट होगा। Concept of swadeshi, use of goods produced locally in our neighbourhood, यानी स्वदेशी की अवधारणा उन्होंने बताई थी। स्वदेशी का मतलब क्या होता है? जो हमारा खुद का है, अपने देश का है, ठीक है, अपने देश में जो चीजें बनाई जाती हैं उसका ज्यादा इस्तेमाल हो। स्थानीय या हमारे यहाँ उत्पादित वस्तुओं का उपयोग अड़ोस पड़ोस के उसमें किया जाए, ठीक है।
रिवाइवल ऑफ इंडिजीनियस इंडस्ट्रीज यानी स्वदेशी उद्योगों का पुनरुद्धार किया जाए, दोबारा से उन उद्योगों को लगाया जाए जो पहले, सबसे पहले इन्होंने इसके लिए खादी उद्योग बताए थे कि जो हम खादी वस्त्र पहनते हैं उसका इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए। उसके बाद है आइडिया ऑफ ट्रस्टीशिप। ट्रस्टीशिप का विचार भी इन्होंने दिया था कि सभी जो हैं ट्रस्टी बन सकते हैं, ट्रस्टीशिप कर सकते हैं। अब इसमें ये और करके दिया हुआ है describe the Marxism, Marxism and its basic postulates. तो मार्क्सिज्म को आपको बताना है, मार्क्सवाद क्या है वो बताना है। तो मार्क्सिज्म या Marxism is the political philosophy of the working class as liberalism in the political philosophy of the capitalist class. देखो, मार्क्सवाद श्रमिक वर्ग का राजनीतिक दर्शन है। जो श्रमिक वर्ग है, जो लेबरों की तरह काम करता है, उसका राजनीतिक दर्शन मार्क्सवाद है। और उदारवाद पूंजीवादी वर्ग का राजनीतिक दर्शन है। और उदारवाद क्या है? लिबरलिज्म, जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था, बिल्कुल सभी को आज़ादी हो हर एक चीज़ की, तो वो पूंजीपति, पूंजीवादी जो हैं उनका, उनका उस क्लास का राजनीतिक दर्शन है। यह सामाजिक परिवर्तन का एक सिद्धांत है। मार्क्सवाद एक सामाजिक परिवर्तन का सिद्धांत है और इसकी कुछ मान्यताएं, कुछ धारणाएं हैं। ये सोशल चेंज की थ्योरी है और इसकी कुछ अजम्पशन है, पोस्टुलेट्स हैं। पहला है nothing happens in the world on its own, there is always a cause effect effects relationship and what we see around. यानी कि संसार में कुछ भी अपने आप नहीं होता, हमेशा एक कारण होता है। हम अपने आसपास जो देखते हैं उसमें, उसमें संबंध को प्रभावित करते हैं। मतलब ये मार्क्सवाद कहता है कि कोई भी चीज़ जो है आ, मतलब अपने आप नहीं हो जाती, उसका कोई ना कोई कारण होता है। ठीक है, हम जो देखेंगे हम वैसा ही करेंगे। नेक्स्ट है the real development is always the material development, यानी वास्तविक विकास हमेशा ही भौतिक विकास होता है। कोई अगर ये बोले कि तुम्हारे अगर दिमाग का विकास हो रहा है या फिर तुम्हारे अंदर नैतिक विकास हो रहा है, तो वो इनके हिसाब से, मार्क्सवाद के हिसाब से ठीक नहीं है। वो कहते हैं कि भौतिक विकास होना चाहिए, जो हमारे पास मटेरियल्स हैं, हमारे पास जो गुड्स हैं, उनका विकास होना चाहिए, चीज़ों का विकास। द मटेरियल या economic factor is the dominant factor in both individual life and social life, यानी कि भौतिक जो कारक हैं वो प्रमुख है व्यक्तिगत जीवन और सामाजिक जीवन के लिए। यानी हमें जीने के लिए अगर हमें आर्थिक जीवन अपना सही करना है तो उसके लिए हमें चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए कहता है कि भौतिक जो है, भौतिक कारक ये बहुत ज़रूरी है व्यक्तिगत जीवन में भी और हमारे सामाजिक जीवन में भी। Next, human being is born at a particular stage of social और material development. Born in a social setting, born a social setting Which exist independent of him, यानी कि मनुष्य का जन्म जो है वो सामाजिक या भौतिक स्तर की एक विशेष अवस्था में होता है। विकास यानी एक ऐसी सामाजिक सेटिंग में पैदा हुआ जो स्वतंत्र रूप से अस्तित्व में है उसकी, ठीक है। तो ये कह रहा है कि जो व्यक्ति है वो एक इंसान जो है उसका जन्म सामाजिक और भौतिक स्तर पर अलग-अलग व्यव-, अ, अवस्था में होता है, ठीक है। तो सामाजिक सेटिंग में वो इस तरीके से पैदा होता है जो बिल्कुल अस्तित्व, जो उसका अस्तित्व है वो बिल्कुल स्वतंत्र है, किसी भी चीज़ से वो बंधा हुआ नहीं होता। Social classes specially the opposing classes through their struggle and following the process of revolution move in the forward direction. यानी जो सामाजिक वर्ग है, सबसे ज़्यादा जो विरोधी वर्ग है, जो श्रमिक वर्ग है, वो अपने माध्यम से संघर्ष करके और क्रांति की प्रक्रिया को अनुसरण करते हुए वो आगे बढ़ सकता है और निर्दया अग्रसित हो सकता है, ठीक है। तो ये आगे बढ़ने की बेसिकली परंपराएं यहाँ पर बताई गई हैं। अब आपका मो-, optional module seven A point A है, तो इसको कर लेते हैं। सेवन पॉइंट बी भी करेंगे। फोर्टी फाइव क्वेश्चन है इसका। The number of membership of countries with the United Nation, यानी कि जो हमारे सोवियत संघ है, सोवियत संघ में कितनी कंट्रीज हैं, कितने देश आते हैं, ये आपको बताना है। तो सोवियत संघ में वन नाइन्टी टू देश आते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, in which of the following city the United Nations charter was signed in, यानी नाइनटीन फोर्टी फाइव में, उन्नीस सौ पैंतालीस में इनमें से कौन सी सिटी में, कौन से शहर में, आ, जो सोवियत संघ का चार्टर है वो साइन किया गया था। तो इसका आंसर है San Francisco, San, San Francisco. तो ये आपको लिखना है, फ्रांसिस्को, ठीक है। नेक्स्ट है the UN day is celebrated on, यानी कि जो सोवियत संघ दिन है, अ, सोवियत संघ दिवस है, वो कब मनाया जाता है। तो इसका आंसर है चौबीस अक्टूबर, ट्वेंटी फोर अक्टूबर। इसी में और करके दिया हुआ है human rights day is celebrated every year on, यानी हर साल जो, आम, व्यक्ति का अधिकार दिवस है, व्यक्ति का अधिकार दिवस वो कब मनाया जाता है ये आपको बताना है हर साल। तो इसका आंसर है दस दिसंबर, ठीक है। अब नेक्स्ट है general assembly in the UN is constituted of members of, यानी कि जो जनरल असेंबली, जनरल, अ, जो सामान्य सभा होती है यूएन में, अ, सोवियत संघ में, तो वो कितने, कौन से मेंबर्स आते हैं उसमें, कौन से सदस्य उसमें आते हैं। तो all member countries listed in the UN, मतलब यूएन में जितनी भी, जो भी यूएन की लिस्ट में, अ, सोवियत संघ की जो लिस्ट है उसमें जितने भी मेंबर, अ, लिखे हुए हैं वो सभी मेंबर, वो सभी देश जो हैं इस, अ, असेंबली में आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है a privilege to cast a negative vote on substantive measure by five different members of the UN is called as, मतलब यूएन में एक ऐसा, ऐसी शक्ति होती है, मतलब ये है, देखो वन नाइन्टी टू देश हैं इसके अंदर, वन नाइन्टी टू देशों में से पांच देशों में या पांच मेंबर्स ऐसे हैं इसके जिनके पास परमानेंट ऐसी शक्ति है कि वो अगर कोई भी, आ, मतलब, आ, नेगेटिव वोट दे सकते हैं। अगर कोई भी नकारात्मक काम कर रहा है तो उसके खिलाफ बोलकर उसमें नेगेटिव वोट ये अपने ही दे सकते हैं। तो उस वोट को क्या बोलते हैं, इसको कहते हैं वीटो पावर। वीटो पावर कि अगर कोई नकारात्मक काम कर रहा है तो उसके खिलाफ नकारात्मक वोट देना, ठीक है। नेक्स्ट है the main objective of forming the United Nation was, मतलब सोवियत संघ को बनाने का मुख्य उद्देश्य क्या था? सोवियत संघ का जो निर्माण है उसका कर, उसको करने का मुख्य उद्देश्य आपको बताना है। मुख्य उद्देश्य क्या था ये आपको इसमें बेसिकली बताना है। तो ये भी एक नंबर का है। तो इसमें ऑल आंसर है, तो ऑल में क्या क्या आएगा, maintain world peace and security, यानी कि जो विश्व है, विश्व के आ, विश्व के स्तर पर शांति और सुरक्षा बनाए रखना। To end the cold war only, यानी शीत युद्ध को खत्म करना, ये भी इसका एक वो था, उद्देश्य था। To promote cultural harmony only, कि जो कल्चरल हार्मोनी है, जो अलग अलग संस्कृति है, उनको बढ़ावा देना, ठीक है। तो ये तीनों ही इसका आ जाएगा आंसर। अब देखो कई बच्चे भी बोलेंगे कि मैम किसी एक पर लगा दे, तो नहीं, ऐसा नहीं है, तो आपको ऑल करना ही हो करना है, क्योंकि यहाँ पे देखो ओनली वर्ड है, यहाँ पर भी ओनली वर्ड है, तो ये गलत हो जाएंगे फिर अगर आप नहीं करते हो। नेक्स्ट है fifty, the maintenance of international peace and security in the UN is restored by, यानी कि इंटरनेशनल जो अंतरराष्ट्रीय शांति और सुरक्षा है वो यूएन में किस चीज़ के द्वारा रिस्टोर होती है, कौन सी ऐसी काउंसिल है जिसके द्वारा रिस्टोर हो सकती है ये चीज़, तो इसका आंसर है सिक्योरिटी काउंसिल, यानी जो सुरक्षा सभा है, सुरक्षा समिति है, सुरक्षा समिति इस चीज़ को रिस्टोर कर सकती है, ये भी एक नंबर का था, ठीक है। मतलब मेंटेन करके रखना का काम सुरक्षा समिति का है यूएन यूएन में जो है। नेक्स्ट है fifty one question, the जजेस in the International Court of Justice are appointed by, यानी कि जो अंतरराष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय न्यायालय है न्यायालय है उसके जजेस, उसके जो न्यायिक हैं, उनकी उनको अपॉइंट करना, उनकी भर्ती करना, उनकी नियुक्ति करना किसके हाथ में होता है, जनरल असेंबली या सिक्योरिटी काउंसिल? तो इसका आंसर है बोथ, मतलब ये आ, सामान्य समिति के हाथ में भी होता है और जो हमारी सुरक्षा काउंसिल है उसके हाथ में भी होता है, सुरक्षा समिति के हाथ में भी होता है। नेक्स्ट है which of the following is correct with regard to the UN peace peace keeping forces, यानी कि जो शांति बनाने वाली यूएन की फोर्सेस हैं, शांति को रखने वाली, कायम रखने वाली जो बल हैं, उनमें ये कौन कौन सी बातें सही लिखी हैं। दे कैरी लाइट आर्म्स, कि वो हल्के हथियार अपने पास रखते हैं, ठीक है। They are allowed to use minimum force only if they are attacked, मतलब अगर उनके ऊपर अटैक भी होता है, अगर उनको किसी प्रकार से उनके ऊपर कुछ भी हमला भी किया जाता है ना, तभी भी उन्हें अपना कम से कम बल लगाना है, ठीक है, तभी भी उन्हें कम से कम बल लगाना है। दे यूज हैवी आर्म्स, तो इसका ये तो आंसर नहीं होगा कि वो हैवी आर्म रखते हैं, क्योंकि वो शांति बनाने के लिए, वो वो बल ही शांति बनाने के लिए है, तो शांति बनाने के लिए तो ये लाइट आर्म्स का इस्तेमाल करेंगे, हल्के हथियारों का, और अगर कोई हमला भी करता है तो कम बल के साथ उसको पकड़ेंगे। तो इसका आंसर होगा बोथ ए एंड बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 52 है, अब इसमें भी और दिया हुआ है, तो देखो the universal declaration of human rights adopted by the UN contains rights related to, यानी जो यूनिवर्सल, जो सार्वभौमिक, जो सार्वभौमिक मानव अधिकार हैं, सार्वभौमिक मानव अधिकार हैं जो कि यूएन ने अडॉप्ट किए हुए हैं, उनमें वो किस किस चीज़ से रिलेटेड अधिकार है, मतलब सिविल अधिकार है, मतलब जो आपका ये आपका पूरा सिविल होता है, ठीक है, नैतिक अधिकार होते हैं, पॉलिटिक्स के रिलेटेड अधिकार हैं या इकोनॉमिक या कल्चरल अधिकार हैं, आर्थिक या सांस्कृतिक अधिकार है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑल, मतलब ये सभी अधिकार उसमें शामिल हैं सार्वभौमिक मानव अधिकार में, ठीक है। Next, which of the following is emphasized under the under the covenant on civil and political rights, यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा राइट है जो कि कॉवेनेंट ऑफ सिविल और पॉलिटिकल राइट के अंडर आता है, ठीक है। तो इसका आंसर है ऑल ऑफ द अबव, यानी फ्रीडम ऑफ मूवमेंट की कहीं पर भी आया जाया जा सकता है, इक्वालिटी बिफोर द लॉ, यानी uh, नियम से पहले, कानून से पहले लोगों के बीच में समानता देखी जाए, ठीक है, इक्वालिटी, सबको समान रख के तब लॉ जो भी है कानून नियम वगैरह लागू किए जाएं, ठीक है। फ्रीडम ऑफ रिलीजन, किसी के किसी के पास भी धर्म को, कोई भी धर्म को अपनाने की स्वतंत्रता हो। उसके बाद है 53 क्वेश्चन, डिस्क्राइब द, अब ये लिखने वाला है तो ये दो नंबर का क्वेश्चन और फिर पांच नंबर का लास्ट क्वेश्चन है। आपको बताना है describe the United Nations role in peace keeping activities, यानी कि किस तरीके से वो आ, शांति बनाए रखने में मदद करती हैं, शांति बनाए रखने के लिए वो कौन सी कौन सी गतिविधियों का इस्तेमाल करती हैं, तो वो गतिविधियां आप बतानी है, ठीक है, रोल बताना है उसका। तो इसका आंसर देखो ये रहा ऑप्शनल मॉड्यूल सेवन ए से। तो United Nations peace keeping peace keeping operation consist of impartial military and civilian personnel from different countries working under the UN command. तो संयुक्त राष्ट्र शांति जो है स्थापना अभियानों में संयुक्त राष्ट्र कमान के तहत काम करने वाले आ, आ, विभिन्न देशों के निष्पक्ष सैन्य और नागरिक कर्मी शामिल होते हैं। मतलब जो यूनाइटेड नेशंस है ना, अच्छा मैं इसको सोवियत संघ बोल रही थी इतनी देर से, सोवियत संघ नहीं, ये संयुक्त राष्ट्र होगा, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र जो है, संयुक्त का मतलब क्या होता है, मिले जुले, इकट्ठे, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र जो है इनकी एक इम्पार्शल मिलिट्री है, मतलब ऐसी मिलिट्री, इनके पास ऐसा सैन्य बल है, ऐसे सैनिक है या ऐसे नागरिक कर्मी हैं जो कभी भी किसी भी कंट्री में इम्पार्शलिटी नहीं करते, किसी के साथ में वो नहीं करते। अगर मान लीजिए अमेरिका के, अमेरिका में से किसी एक सैनिक, कोई एक सैनिक यूएन के अंदर काम कर रहा है, तो वो ये नहीं करेगा कि अगर अमेरिका में कोई ऐसा आतंकवादी वगैरह है, ठीक है, तो वो ये नहीं करेगा कि ये हमारे देश का है तो हम इसको सज़ा नहीं देंगे या हम उसको गोली नहीं मारेंगे, तो ऐसा नहीं होता है। तो ये इम्पार्शल मिलिट्री है यहाँ की, ठीक है। और इसमें जो जो यूएन कमांड में जो भी अलग-अलग कर्मी काम कर रहे हैं, जो भी पर्सनल यहाँ पर काम कर रहे हैं कर्मचारी, तो वो अलग-अलग कंट्रीज से हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें 192 कंट्री है तो सभी कंट्रीज में से अलग-अलग कर्मचारी यहाँ पर इसके अंडर काम करते हैं, ठीक है। Their main job is to non-violently stop the warring countries from fighting and help them observe the ceasefire agreement reached between them. यानी इनका मुख्य काम क्या होता है कि कोई भी युद्धरत देश है, यानी जो युद्ध कर रहे हैं, जो वॉर कर रहे हैं, उनके बीच में शांति बनवाना, ठीक है, उनके बीच शांति बनवाना या कोई किसी प्रकार का अगर वो समझौता कर सकते हैं तो वो समझौते का पालन करवाने में उनकी मदद करना, ये यूएन का या संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना का काम होता है, ठीक है, कि उनको लड़ने से रोका जाए और उनके बीच किसी भी तरीके से युद्ध विराम, मतलब उनके वॉर को उस तरीके से खत्म करने के ऊपर एक समझौता उनके बीच में करवा दिया जाए, ठीक है। नेक्स्ट इसी में फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन है, इसी में तो नहीं, फिफ्टी फोर्थ है, explain the objectives and composition of security council, यानी कि जो सुरक्षा समिति है, सुरक्षा समिति है उसके क्या कंपोजिशन है, मतलब वो किस तरीके से बनाई जाती है और उसके उद्देश्य क्या है, बनने के बाद उसके क्या उद्देश्य होते हैं। तो देखो कंपोजिशन क्या है, security council has five permanent members, इसके पांच परमानेंट मेंबर होते हैं यानी स्थायी सदस्य होते हैं, और टेन नॉन परमानेंट मेंबर जिनको हटाया जा सकता है, ठीक है, दस गैर स्थायी सदस्य होते हैं। तो सन, जो सुरक्षा परिषद है उसके पांच तो स्थायी सदस्य हैं, परमानेंट है, जिनको हटा नहीं सकते, और दस इसके नॉन स्थायी हैं जिनको कभी भी हटाया जा सकता है। इसके ऑब्जेक्टिव क्या हैं? पहला, सुरक्षा सुरक्षा परिषद का क्या उद्देश्य है? To maintain international peace and security, के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति और सुरक्षा बनाए रखना। Makes appropriate recommendation in interest of peaceful settlement of disputes, यानी शांतिपूर्ण के हित में, मतलब शांति बनाए रखने के लिए अगर कोई भी देश, मैंने आपको अभी बताया कि अगर कोई भी देश विवाद में है तो उनके विवादों का निपटारा करवाना। Can impose sanctions on the एरिंग मेंबर कंट्री, यानी कि गलती करने वाला कोई भी सदस्य देश है तो उस पर प्रतिबंध ये लगा सकती है, ठीक है। किसी ने अगर गलती की है तो उस पर प्रतिबंध लगा सकती है। Can impose binding sanction to teach a lesson to the defaulter country, और डिफॉल्टर कंट्री यानी जो गलती करनी है तो उसको सबक सिखाने के लिए भी कुछ प्रतिबंध ये लगा सकती है, ठीक है। Security council can send soldier of member countries to the troubled areas, यानी सुरक्षा परिषद जो है सदस्य देशों के सैनिकों को भेज सकती है अशांत क्षेत्र में। तो यूएन में मैंने आपको बताया कि 192 कंट्रीज के अलग-अलग सैनिक जो होते हैं, हर एक कंट्री के अलग-अलग सैनिक होते हैं, तो उन सैनिक, अगर कोई भी ऐसा देश है जहाँ पर शांति नहीं है, ठीक है, अशांति फैली हुई है, जो अभी-अभी आपका ये हुआ था आम, रशिया और यूक्रेन की वॉर, तो उसमें वहाँ पर अलग-अलग सैनिकों को भेजा गया था कि भाई वहाँ पर जाओ और इनके बीच जो अशांति है उसको ठीक करो, ठीक है, शांत करो इनको, तो ये काम भी इसका होता है, ठीक है। अब आपका ऑप्शन मॉड्यूल सेवन बी भी देख लेते हैं एक बार, पहले इसके उसी तरीके से आएंगे आपके, आ, उसी तरीके से पहले आपके वन वन मार्क के, अ, एमसीक्यू आएंगे, एमसीक्यू के बाद आपका लिखने वाला पार्ट आएगा। 45 में आपसे पूछा है the social scientist who had done a systematic study of bureaucracy first time, यानी ब्यूरोक्रेसी की पहले बार सिस्टमैटिक स्टडी करने वाला कौन सा सोशल साइंटिस्ट था, तो इसका आंसर है मैक्स वेबर। नेक्स्ट में इसमें पूछा गया है कि इनमें से कौन सा फंक्शन है पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव का, तो लॉ मेकिंग, मतलब कानून बनाना एक पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव का फंक्शन है। ये हम सिर्फ थोड़ा सा जल्दी जल्दी कर लेंगे क्योंकि मैं सेवन ए इतनी अच्छे से करवा चुकी हूँ, तो आप वो भी कर सकते हैं। Bureaucracy is sometime considered by scholars as, मतलब स्कॉलर्स जो हैं वो ब्यूरोक्रेसी को क्या समझते हैं, fourth organ of the government, यानी कि सरकार का चौथा अंग, सरकार का चौथा अंग, ठीक है, ये एक नंबर में है। नेक्स्ट है 47, इसमें भी और दिया हुआ है the theme of Indian model bureaucracy is based on, जो हमारी इंडियन मॉडल ब्यूरोक्रेसी है वो किसके ऊपर डिपेंड है, वेबेरे, वेबेरियन मॉडल पर, ठीक है, वेबेरियन मॉडल, इसको याद रखना। Next administrative machinery of the government is run by, यानी कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव, जो हमारी एडमिनिस्ट्रेटर क्या, क्या मतलब होता है, जो आईएएस वगैरह होते हैं, आईपीएस वगैरह, तो उनकी जो मशीनरी है गवर्नमेंट की वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, किसके द्वारा, तो सिविल सर्वेंट्स के द्वारा, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव, जो पूरे ऑफिसेस वगैरह होते हैं उनको कौन चलाता है, उनको सिविल सर्वेंट से तो चलाते हैं, जो आईएएस है, आईपीएस है, ठीक है, एसडीएम वगैरह। नेक्स्ट है the conventional view of public administration is modelled on the fact that, कि जो कन्वेंशनल व्यू है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, जो आपका यूपीएससी वगैरह है, तो वो किसके ऊपर है कि एडमिनिस्ट्रेशन को और पॉलिटिक्स को अलग-अलग रखा जाए, कभी भी पॉलिटिक्स और एडमिनिस्ट्रेशन को एक साथ ना जुड़ाया, जोड़ा जाए। नेक्स्ट है 49, according to the civil services conduct rules, यानी सिविल सर्विस कंडक्ट रूल जो है उसके हिसाब से गवर्नमेंट एम्प्लॉय इनमें से क्या नहीं कर सकता, Can not participate actively in politics, यानी कि वो आ, एकदम लगातार या प्रत्यक्ष रूप से पॉलिटिक्स में वो काम नहीं कर सकता या पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, ठीक है। It is the duty of the president of India to place the annual report of UPSC before. तो ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की ड्यूटी होती है, आ, मतलब जो हमारे भारत के राष्ट्रपति हैं उनकी ड्यूटी होती है कि जो भी यूपीएससी की एनुअल रिपोर्ट है, पूरी सालाना रिपोर्ट है कि इस, इस साल इतने आईएएस बने, ये सब है, तो वो किससे पहले उनको रखनी होती है, किसको दिखानी होती है, तो इसका आंसर है पार्लियामेंट से पहले राष्ट्रपति के पास ये सारी एनुअल रिपोर्ट जाती हैं। नेक्स्ट है ब्यूरोक्रेसी डज, क्या ब्यूरोक्रेसी करती है, तो इसका आंसर है ऑल। देखो ये क्या करती है, डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल देती है कि भाई सोसाइटी में इक्वालिटी हो, सभी को समान अधिकार दिए जाएं, ठीक है। उसके बाद है provide protection from arbitrary rules of the society, जो भी आर्बिट्री रूल्स हैं जो ज़बरदस्ती लगाए जाते हैं तो उससे भी प्रोटेक्शन दी जाए। Provide the necessary administrative objectivity, यानी कि सभी को एक उद्देश्य दिया जाए कि एडमिनिस्ट्रेटिव जो भी काम हो रहे हैं वो सारे आपके लिए हो रहे हैं और आपका उद्देश्य है इसमें। नेक्स्ट है the decline of neutrality in bureaucracy is also related to, bureaucracy में न्यूट्रलिटी मतलब न्यूट्रल होना वो क्यों ज़रूरी है, क्यों उसका वो ह्रास हो रहा है, तो इसका आंसर बोथ है, the demands and pressures of coalition politics, the process of uh, policy making which are no longer confined to the political executive, ठीक है, एक मार्क में था ये। नेक्स्ट है the administrative reforms reforms commission, ARC जो है वो 1966 में बनी थी। ये किससे रिलेटेड है, डेटरियोटिंग एडमिनिस्ट्रेटिव स्टैंडर्ड्स, इससे रिलेटेड है। अगर कभी भी एडमिनिस्ट्रेटिव स्टैंडर्ड्स को आ, जो है कम किया जाता है या घटाया जाता है तो एआरसी बनी हुई है उन्नीस सौ छियासठ में, जिससे कि वो उन स्टैंडर्ड्स को बता सकती है। नेक्स्ट है neutral value free bureaucracy is possible only in a society where, ऐसी सोसाइटी, किस सोसाइटी में, किस समाज में एक बिल्कुल न्यूट्रल मतलब किसी भी चीज़ पे वो ना करें, तो वैसे वो ब्यूरोक्रेसी हम कैसे बना सकते हैं, तो कंसेंसस एग्जिस्ट ऑन वैल्यूज, ठीक है, वैल्यूज पे, नीतियों पे बनी हुई सोसाइटी में हम ऐसा समाज बना सकते हैं। नेक्स्ट है 53 analyse any two function of UPSC. UPSC के कोई दो फंक्शन बताने, कोई दो कार्य बताने हैं। यूपीएससी की फुल फॉर्म आपको बतानी है कमेंट में, मैं देखती हूँ कितने बच्चों को पता है। दो नंबर का ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखो इसका आंसर लास्ट सेकंड लास्ट है ये option module seven B. To advise the government on all matters relating to the methods of recruitment and forms to be followed in making appointment through civil services either directly or by promotion. यानी कि ये तरीके से संबंधित सभी मामलों पर सरकार को सलाह देना, सिविल में नियुक्तियां करने में भर्ती और अपनाए जाने वाले मानदंड सेवाएं या तो सीधे और पदोन्नति द्वारा।
यानी कि ये सरकार को बताती है। यूपीएससी का काम ये है कि सरकार को सारे मैटर्स के बारे में बताना कि ये ये मामले हैं जो कि रिलेटेड होने चाहिए कि सिविल सर्विसेज से, ठीक है, जो आपकी सिविल सेवाएं दी जाती हैं उनसे रिलेटेड सारे मामलों के बारे में सरकार को बताना, और कितनी भर्तियां हुई हैं, कितनी नियुक्तियां आई हैं, ठीक है, किन किन लोगों के प्रमोशन हुए हैं, आईएएस कितने बने हैं, तो ये सारी चीज़ें बताना यूपीएससी का काम होता है। सेकंड इसका काम है to advise on the suitability of candidates for appointment, promotion and transfer. ये आपको पता है यूपीएससी क्या करवाती है, यूपीएससी जितने भी आईएएस बनाने हैं, आईपीएस बनाने हैं, उनका एग्जाम कंडक्ट करवाती है ना, सभी का प्रमोशन देखना, उनका अपॉइंटमेंट देखना, उनके ट्रांसफर करवाना, इसके बारे में सरकार को सलाह देने का काम यूपीएससी का है। नियुक्ति, पदोन्नति आदि के लिए उम्मीदवारों की उपयुक्तता पर सलाह देने या फिर उनका स्थानांतरण करना है, तो ये सारी चीजें यूपीएससी के ऊपर होती है। Next 54, analyse the constitutional provisions intended to make both UPSC and SPSC independent of any external influence. यानी कि आ, किस तरीके से यूपीएससी और एसपीएससी जो एक कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन उनके लिए बनाए जाते हैं कि वो एक उनके ऊपर बाहरी कोई भी प्रभाव ना पड़े, तो वो चीज़ आपको इसमें बतानी है इस क्वेश्चन में। तो देखो ये इसका आंसर है, फॉलोइंग कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस जो हैं वो बनाए गए हैं, मतलब कुछ संवैधानिक प्रावधान बनाए गए हैं जिससे यूपीएससी और एसपीएससी, आपको यूपीएससी की भी फुल फॉर्म बतानी है और एसपीएससी की भी फुल फॉर्म बतानी है, जिससे कि वो किसी भी बाहरी प्रभाव से हमेशा स्वतंत्र रहे, मतलब यूपीएससी पर कोई बाहरी प्रभाव ना पड़े, ठीक है, ना एसपीएससी पर पड़े। तो members are appointed for a fixed tenure of six years और until the attainment of sixty five years of age in the case of UPSC and sixty years of sixty two years in the case of SPSC. देखो सदस्यों की जो नियुक्ति होती है ना वो छह साल तक के, के लिए निश्चित कार्यकाल के लिए की जाती है। मतलब यूपीएससी में अगर आपको मेंबर बनना है या आपको नियुक्ति चाहिए तो आपको छह साल के टेन्योर पे रखा जाएगा। जैसे एक प्रधानमंत्री को पाँच साल का टेन्योर दिया जाता है ना कि पाँच साल बाद तुम्हारी सरकार दोबारा बदलेगी, वैसे यूपीएससी में जो काउंसिल मेंबर्स होते हैं उनको छह साल तक के लिए रखा जाता है। यूपीएससी के मामले में पैंसठ साल की आयु प्राप्त करनी जरूरी है और एसपीएससी के मामले में बासठ साल तक की उम्र तक वो काम कर सकता है। Next, the conditions of service of a member can not be changed to his or her disadvantage during his tenure of office. यानी किसी भी सदस्य की सेवा शर्तों को उसके कार्यकाल के दौरान उसके अहित के लिए नहीं बदला जा सकता। यानी कि उसको पहले से ही उसकी शर्तें बता दी जाती हैं। सद, जो भी सदस्य जो है सिविल सेवा में लगा हुआ है तो उसको पहले से ही बता दिया जाता है कि भाई तुम्हारी ये ये शर्तें हैं, इन शर्तों में काम करना पड़ेगा और अगर तुम काम करने लग गए तो तुम्हारी शर्तें बदली नहीं जाएंगी। The removal of a member can take place by any order, by an order of the president or on certain specific grounds in consultation of the Supreme Court. यानी किसी सदस्य को अगर हटाना है तो इसके आदेश से हो सकता है। किसके आदेश से? सर्वोच्च न्यायालय का आदेश लेना पड़ेगा, उससे परामर्श करना पड़ेगा कि भाई सुप्रीम कोर्ट बताएगी कि भाई तुम इस सदस्य को हटा सकते हो।
अगर हटाना है तो। Next, the expenses of the commission are charged on the consolidated fund of India, यानी कमीशन का जितना भी खर्च होता है वो भारत के संचित निधि पर लगाया जाता है। जो फंड भारत ने पहले से बना रखा है उस पर ही सारा कमीशन का खर्च लगाया जाता है। All regulation to be issued by the government excluding any matter from the purview of the commission will have to be laid before the parliament or the state legislature for such modification as it uh, may deem fit to make. यानी किसी भी नियम को छोड़कर सरकार द्वारा जारी किए जाने वाले सभी नियम आयोग के दायरे से मामले रखना होगा। ऐसे संशोधन के लिए संसद या राज्य विधानमंडल के समक्ष जैसा कि इसे बनाना उचित लगे। मतलब कोई भी ऐसा नियम है जो वो छोड़कर सरकार को जारी रखना चाहते हैं, ठीक है, मतलब कोई ऐसा नियम है, कोई ऐसा रेगुलेशन है जो कि ठीक नहीं लग रहा है कमीशन को, तो वो उन मामलों को संसद या राज्य विधानमंडल के समक्ष उनको ला सकती हैं और उनको फिर वो पूछ सकते हैं कि ये ठीक है, फिट है या नहीं है, ठीक है। तो भाई ये थी आपकी पूरी वीडियो और यहाँ पर आपकी वीडियो जाती है एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए एंड शेयर करिए अपने सभी साथियों के साथ। इसके अलावा कमेंट ज़रूर करिएगा, जो भी मैंने आपसे कमेंट बोले हैं कि इन चीज़ों के आपको जवाब देने हैं तो वो ज़रूर करिएगा। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल और गेट नोटिफाइड, मतलब नोटिफाई होने के लिए बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करिएगा। अच्छा, एक ज़रूरी बात है, नेक्स्ट वीडियो आपकी अपलोड होने वाली है होम साइंस की, ठीक है। होम साइंस की वीडियो के लिए मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि क्या हम उसकी सीरीज़ करवाएं, क्योंकि सीरीज़ पॉसिबल नहीं होती सारे को EXAM में, तो होम साइंस की सीरीज़ ना करवा के मैं उसकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की वीडियो डालूँ या इसी तरीके से सॉल्व की वीडियो डालूँ, सॉल्व पेपर की, ठीक है। तो ये आपको बताना है। देखो बहुत मेहनत लगती है तो लाइक ज़रूर करिएगा, आ, क्योंकि लाइक करोगे तो उससे और मोटिवेशन मिलेगी। पूरे आपको पता है कितनी लेंथी वीडियो बन गई है, बहुत ज़्यादा मैंने इसमें जान डाल दी है, तो लाइक से आपको ये मुझे बताना है कि आपको कितनी पसंद आई है वीडियो, ठीक है। सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thanks for watching.